गुड मॉर्निंग बच्चों, और आज हम टीडीएस चैप्टर का सेकंड पार्ट रिवाइज करेंगे, जिसके अंदर हम दो टॉपिक्स कवर करेंगे, एडवांस tax एंड टीसीएस। ये रिवीजन लेक्चर मई चौबीस और नवंबर चौबीस दोनों के लिए रेलेवेंट है और जो भी अमेंडमेंट्स होंगी वो मैं इसमें कवर कर लूँगा। हमारे जितने भी पुराने वाले रिवीजन लेक्चर हैं वो सारे अमेंडमेंट्स उसमें कवर की गई हैं, लेकिन फिर भी अमेंडमेंट्स डिटेल में करने के लिए वो आप एक बार अमेंडमेंट लेक्चर जरूर लगा लीजिए, जो कि यूट्यूब पे डला हुआ है मई चौबीस की अमेंडमेंट्स, वो एक बार जरूर लगा लीजिए क्योंकि उसमें जो है डिटेल में मैंने अमेंडमेंट्स करवाई हुई हैं। इसके अलावा अब आ जाते हैं एडवांस tax के टॉपिक के ऊपर। एडवांस tax जो टॉपिक है ये आ, क्या चीज़ होती है? ये चीज़ होती है बेसिकली कि क्या होता है कि भाई अपना Income Tax में जो रूल होता है कि income of the previous year will be taxable in the assessment year. तो इस साल हम पैसा कमाते हैं जो अपने सिलेबस में साल है जिसका नाम है तेईस चौबीस, और इस साल जो है क्या कहते हैं हम उसका tax भरते हैं जो कि इसका असेसमेंट ईयर बनेगा चौबीस पच्चीस। तो तेईस चौबीस में कमाएंगे, चौबीस पच्चीस में tax बनेंगे। Income of the previous year will be taxable in the assessment year. इसके अलावा गवर्नमेंट कहती है कि आप tax भरोगे इकतीस जुलाई को जब इसकी आईटीआर फाइल करोगे, या फिर इकतीस अक्टूबर को जो ऑडिट वाले लोग आईटीआर फाइल करेंगे। तो गवर्नमेंट कहती है बहुत लेट हो जाएगा, एक साल तक कोई भी tax मेरे पास कलेक्ट नहीं हो पाएगा, तो एक साल का डिले रहेगा। तो गवर्नमेंट कहती है कि इस डिले को कम करने के लिए गवर्नमेंट कहती है कि जिस साल आप कमा रहे हो उस साल ही आपको क्या करना पड़ेगा, चार इंस्टॉलमेंट के अंदर एडवांस tax भरना पड़ेगा। इसको एडवांस tax क्यों बोलते हैं? इसको एडवांस tax इसलिए बोलते हैं क्योंकि वैसे गवर्नमेंट का रूल है कि Income Tax के अंदर कि income of the previous year will be taxable in assessment year, कि असेसमेंट ईयर में tax लगेगा। लेकिन फिर भी क्योंकि आपसे जो है वो क्या कहते हैं कब tax ले रहे हैं, प्रीवियस ईयर में ही tax ले रहे हैं, इसलिए इसको एडवांस tax बोलते हैं। वैसे हम रूल के अकॉर्डिंग तो इकतीस जुलाई को tax भरने के लायबल हैं, लेकिन फिर भी हम tax भर रहे हैं इसी साल के अंदर, तो इसीलिए जो है क्या कहते हैं गवर्नमेंट कहती है ये एडवांस tax है। तो इसमें तीन चार इंस्टॉलमेंट में भरना पड़ता है। पंद्रह आपकी पंद्रह पंद्रह जून हो गई, पंद्रह नौ, पंद्रह बारह और पंद्रह तीन, तो ये चार इंस्टॉलमेंट में एडवांस tax भरना पड़ता है सर्टेन परसेंटेज। तो जितना आपका आपको क्या करना पड़ेगा, पंद्रह छह को जब एडवांस tax भरोगे तो आपको tax एस्टिमेट करना पड़ेगा कि इस साल मैं कितनी इनकम कमाने वाला हूं और जितनी इनकम कमाऊंगा उसके हिसाब से मेरा कितना tax बनेगा। उस tax का आपको पंद्रह परसेंट यहां जमा कराना पड़ेगा, पैंतालीस परसेंट यहां, पचहत्तर परसेंट यहां और सौ परसेंट यहां जमा कराना पड़ेगा। ये सारी बातें अपने नोट्स में लिखी हुई हैं, तो एक बार उस नोट्स को भी पढ़ लेते हैं। तो देखो क्या लिख रखा है आपको कि भाई हम यहाँ कमाते हैं और यहाँ यहाँ कमाते हैं हम, और यहाँ जो है यहाँ कमाते हैं प्रीवियस ईयर में, यहाँ पे करते हैं, लेकिन यहाँ पर गवर्नमेंट जो है बोलती है कि थोड़ा बहुत एडवांस tax भी आप जमा करा दीजिए, वन टू थ्री फोर चार इंस्टॉलमेंट में आप एडवांस tax भी जमा करा दीजिए। एडवांस tax कैसे निकाला जाता है? एस्टिमेटेड इनकम, आपको अपनी इनकम एस्टिमेट करनी पड़ेगी, साल में चार बार एस्टिमेट करनी पड़ेगी। पंद्रह जून को जब पहली इंस्टॉलमेंट भर रहे होगे तब एस्टिमेट करनी पड़ेगी, और एस्टिमेशन के हिसाब से आपको जो है जो भी उसका एडवांस एडवांस एस्टिमेशन करनी पड़ेगी, उसकी tax लायबिलिटी निकालनी पड़ेगी। tax लायबिलिटी का पंद्रह परसेंट आपको एडवांस tax भरना पड़ेगा। इंस्टॉलमेंट टू जब आप भरोगे जो कि होगी पंद्रह सितंबर को, अब पंद्रह सितंबर को आपके हो सकता है एस्टिमेट रिवाइज हो जाए, तो जो नए एस्टिमेट्स हैं उसके हिसाब से आप इनकम निकालिए, उसके हिसाब से अपना tax निकालिए और उन इनकम निकालिए, tax निकालिए, और उस tax जो भी आपने निकाला है उस tax का आप क्या कर दीजिए, उस tax का पैंतालीस परसेंट कर दीजिए, उतना आपको यहां तक जमा कराना है। अगर पैंतालीस परसेंट में से पंद्रह परसेंट पहले जमा करा चुके हो, कुछ अमाउंट जमा करा चुके हो, माइनस कर सकते हो। यानी कि जो आपने फर्स्ट इंस्टॉलमेंट में, देखिए यहाँ मैंने फॉर्मूला बनाया होगा कि यहाँ तो पंद्रह परसेंट जमा कराना है, यहाँ पंद्रह नौ को पैंतालीस परसेंट जमा कराना है, और उसमें से जो पहले आप जमा करा चुके हो उसको माइनस कर देना है, पेड इन इंस्टॉलमेंट वन। पंद्रह बारह को आपको क्या करना है, फिर से नए रिवाइज करने हैं एस्टिमेट, और अब की बार आपको पचहत्तर परसेंट जमा कराना है, यानी कि आपको नई इनकम निकालनी है पूरे साल की, ये नहीं कि एक चार से लेकर पंद्रह बारह तक की, पूरे साल की इनकम नई सोचनी है कि कितनी होगी, उसके ऊपर tax निकालना है। tax निकालने के बाद आप उसका सेवेंटी फाइव परसेंट कीजिए, वो उतना जमा कराना है पंद्रह बारह तक। अगर उसमें से पहले आप दो इंस्टॉलमेंट में जमा करा चुके हो तो वो माइनस कर सकते हो। और पंद्रह तीन को आपको पूरे साल की इनकम एस्टिमेट करनी है और सारे साल का सारा tax निकालकर वो पंद्रह मार्च से पहले पहले जमा कराना है सौ परसेंट। और आपको जो है क्या करना है, आ, उसको अगर पहले तीन इंस्टॉलमेंट में कुछ पे कर चुके हो तो वो माइनस कर सकते हो। तो ये हो गया आपका एडवांस tax. इसके अलावा एडवांस tax में जैसे मैंने ये आपको बता दिया कि आपको इनकम एस्टिमेट करनी है, एस्टिमेट करने के बाद tax लायबिलिटी निकालनी है, हाँ टीडीएस माइनस कर देना है, ये मैंने नहीं बताया। टीडीएस क्यों माइनस कर देना है, T D S relief under section eighty nine या कोई रिबेट है, कोई और चीज है, वो माइनस कर देनी है। माइनस करने के बाद जो बचा हुआ है उसको हम एडवांस tax बोलते हैं, और उसका ही हमें पंद्रह परसेंट, पैंतालीस परसेंट, पचहत्तर परसेंट करना है। इसके अलावा एक्चुअल तो हमें बाद में पता चलेगा, जब रिटर्न फाइल करेंगे तो हमें एक्चुअल tax लायबिलिटी पता चलेगी, उसमें से हम एडवांस tax माइनस कर देंगे, जो हमने टीडीएस हमारा कट गया होगा वो माइनस कर देंगे, तो फिर जो बचा हुआ होगा वो हमें रिटर्न से पहले पहले जो है tax पे करना पड़ेगा। इसको सेल्फ असेसमेंट tax बोलते हैं। इसके अलावा अगर आपने एडवांस tax वगैरह टाइम पे नहीं भरा तो दो सौ चौंतीस ए बी सी का इंटरेस्ट लग सकता है या दो सौ चौंतीस एफ की फीस भी लग सकती है। इसके अलावा अपन जो है आ जाते हैं अब बिल्कुल एक एक बारीकी से और दोबारा देखते हैं इसको। तो देखता है, कहता है कि भाई एक और रूल बोलता है कि अगर आपका एडवांस tax दस हजार रुपए से ज्यादा आ रहा है या दस हजार रुपए आ रहा है तभी आपको एडवांस tax भरना पड़ेगा, अदरवाइज आपको एडवांस tax भरने की जरूरत नहीं है। एग्जाम्पल के तौर पे आपने अपनी इनकम एस्टिमेट की जो कि दस लाख बनती है, उसके ऊपर आपने tax निकाला तो कुछ आपका tax आ गया नॉर्मल स्कीम के हिसाब से एक बारह पांच सौ, उसमें से मान लेते हैं आपका एक लाख पांच हजार का तो टीडीएस कट चुका है, टीसीएस कट चुका है, तो आपका जो tax बनता है वो कम बनता है दस हजार से, तो आपको जो है क्या कहते हैं फिर एडवांस tax भरने की जरूरत नहीं है। ऑब्लिगेशन टू पे tax तभी अराइज होता है जब दस हजार या उससे ज्यादा जो है क्या कहते हैं एडवांस tax बनता है। इसके अलावा हाँ, अगर आप तो कहते हैं कि अगर दस हजार से कम है आपका एडवांस tax तो आपको एडवांस tax नहीं भरना, दो सौ चौंतीस बी और सी का इंटरेस्ट नहीं लगेगा, लेकिन दो सौ चौंतीस ए का इंटरेस्ट तो लगेगा। अगर दो सौ चौंतीस ए का इंटरेस्ट तब लगता है जब आप रिटर्न जो है लेट फाइल करते हो, तो इसीलिए अगर चाहे आपका tax बनता हो दस हजार से कम, रिटर्न तो टाइम पे फाइल करनी पड़ेगी, रिटर्न टाइम पे फाइल नहीं करोगे तो जितना कम आपका जितना आपका tax बनता है, जो आपका मतलब आप कैसे होता है कि आपको जब भी इंटरेस्ट निकालना है तो क्या करना पड़ता है, सबसे पहले आपको टोटल इनकम से आपका tax निकालना पड़ता है, tax में से टीडीएस घटा दो, जितना एडवांस tax जमा करा चुके वो घटा दो, जो बच गया उसके ऊपर फिर क्या निकाला जाता है, इंटरेस्ट निकाला जाता है। तो मान लो वो दस हजार से कम बच गया, अगर वो बच गया मान लो आठ हजार बच गया, तो आठ हजार रुपए अगर जो आपका बचा है वो आठ हजार रुपए आपको क्या करना पड़ेगा, वो आठ हजार रुपए आपको रिटर्न जो रिटर्न की ड्यू डेट है उससे पहले पहले जमा कराने पड़ेंगे, अदरवाइज दो सौ चौंतीस ए का इंटरेस्ट लग जाएगा। तो अगर रिटर्न के से पहले पहले आपने जमा ना कराए पैसे तो दो सौ चौंतीस ए का इंटरेस्ट लग जाएगा। खैर वो आगे भी समझाऊंगा। तो कुल मिला के बात यह है कि अगर आपका दस हजार से कम का एडवांस tax बनता है तो दो सौ चौंतीस बी और सी का तो इंटरेस्ट नहीं लगेगा, लेकिन ए का इंटरेस्ट लग सकता है अगर आपने रिटर्न टाइम पे फाइल ना की तो। इसके अलावा बूढ़ों को भी हम बर्डन नहीं देते हैं एडवांस tax भरने का, तो reduce the burden of senior citizen. जो सीनियर सिटीजन है और उसकी कोई बिजनेस की इनकम नहीं है, तो not having business income, उसको जो है क्या कहते हैं एडवांस tax भरने की कोई भी जरूरत नहीं है। मान लो पेंशन लेते हैं या कोई सैलरी लेते हैं, कुछ भी लेते हैं, अगर बिजनेस इनकम नहीं है तो उनको एडवांस tax भरने की जरूरत नहीं है, चाहे एडवांस tax की लायबिलिटी दस हजार, बीस हजार, तीस हजार कितनी मर्जी क्यों ना हो। इसके अलावा एडवांस tax भरने के लिए सिंपल चालान भरना होता है, उसके लिए कोई भी रिटर्न फाइल करने की रिक्वायरमेंट नहीं रहती है।
अगर एओ को लगता है कि भाई आपने एडवांस tax पिछले साल भरा था, इस साल भी भरना पड़ेगा, तो एओ आपको नोटिस ही भेज सकता है कि एडवांस tax भरो। और अगर आप क्या कहते हैं एडवांस tax कम भरते हो, एओ को लगता है आपका ज्यादा बनता है, तो नोटिस भेज सकता है कि एडवांस tax ज्यादा भरो। इसके अलावा आप उसको रिप्लाई कर सकते हो, अपनी असेसमेंट दिखा सकते हो कि देखो मेरे हिसाब से कम बनता है तो मैं कम भरूंगा। अगर वो सेटिस्फाई होता है तो फिर आपको कम भरने के लिए बोलेगा, और अगर वो मना करता है कि नहीं नहीं तुम्हें ज्यादा भरना पड़ेगा, तो फिर आपको ज्यादा एडवांस tax भरना पड़ेगा। इसके अलावा income from capital gain, house property, I F O S, P G P shall require to pay advance tax, इन सबको ऐड करना पड़ता है और फिर जाके आपको एडवांस tax कैलकुलेट करना पड़ता है। सैलरी पर्सन को कई बार एडवांस tax पे नहीं करना पड़ता क्योंकि सैलरी पर्सन का टीडीएस कट जाता है, और जब अगर आपका टीडीएस कट जाएगा तो एडवांस tax की लायबिलिटी दस हजार से कम आएगी। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे मैंने आपको बताया था, आपकी जीटीआई मान लो आती है दस लाख रुपए एनटीआई, तो उसका tax बनता है एक बारह पांच सौ, और आपका मान लो एक बारह पांच सौ टीडीएस कट चुका है, तो फिर एडवांस tax क्या ही भरोगे। सैलरी क्लास में ऐसा ही होता है कि सारा टीडीएस कट जाता है तो आपको फिर एडवांस tax नहीं भरना पड़ता। इसके अलावा एओ आपको बोल सकता है पंद्रह फरवरी से पहले, फरवरी ये लिख रखा है this order can be served, हाँ आपको एओ बोल सकता है फरवरी जहां खत्म होता है उससे पहले पहले एक नोटिस आ सकता है कि भाई तुमने एडवांस tax नहीं भरा, एडवांस tax भर दो, और वो फिर जो है क्या कहते हैं आपको उसका रिप्लाई वगैरह करना पड़ेगा। इसके अलावा देखो लिख रखा है रिप्लाई कैसे करेंगे, तो अगर आपको जो एओ का ऑर्डर आया है उसमें जो लिखा आया है एडवांस tax कितना भरना है, अगर आपको लगता है मेरा खुद का एस्टिमेट कम है तो आप एओ को एस्टिमेट भेज दो, और अगर आपको लगता है मेरा estimate own estimate greater than order, तो एडवांस tax अगर आपको लगता है कि एओ ने तो कम बोला एडवांस tax, मेरा ज्यादा बनता है, तो भाई ज्यादा भर दो, क्योंकि फिर क्या लग जाएगा, इंटरेस्ट लग जाएगा नहीं तो। इसके अलावा जो है क्या कहते हैं ये बातें हो गई हैं। और अब एक क्वेश्चन कर रखा है जिसके अंदर आपको बोलता है कि एडवांस tax की इंस्टॉलमेंट्स निकालो। तो पैंतालीस लाख रुपए टोटल इनकम है, पहले तो पैंतालीस लाख के ऊपर आपको tax निकालना पड़ेगा। तो अभी मैं एक मिनट लगाऊंगा पैंतालीस लाख के ऊपर tax निकालने के लिए। तो पैंतालीस लाख रुपए का जो है वो tax क्या बनता है, पैंतालीस लाख रुपए का जो है वो tax बनेगा, जैसे मैं नॉर्मल स्कीम के हिसाब से बता रहा हूँ, दस, चलो डिफॉल्ट उसके हिसाब से बताते हैं, एक सौ पंद्रह बीसी के हिसाब से पंद्रह लाख के ऊपर बनता है डेढ़ लाख रुपए, और उसके ऊपर बन गया तीस लाख रुपए। तीस लाख का जो थर्टी परसेंट हो गया वो आपका आ गया है नौ लाख रुपए प्लस के डेढ़ लाख रुपए प्लस के सेस ऐड कर दूंगा मैं चार परसेंट, तो ये आ गया दस लाख बानवे हजार रुपए आपका tax आ गया। तो दस लाख बानवे हजार रुपए tax आ गया, जिसके अंदर से आपका चार लाख का तो टीडीएस कट चुका है, तो बच गया आपका आठ लाख बानवे हजार। ये आपको एडवांस tax भरना पड़ेगा चार इंस्टॉलमेंट में। इसका पंद्रह परसेंट भरना पड़ेगा आपको, इसका पंद्रह परसेंट भरना पड़ेगा आपको पहली इंस्टॉलमेंट के अंदर, और फिर क्योंकि क्वेश्चन के अंदर रिवाइज नहीं किया गया एस्टिमेट, क्वेश्चन के अंदर ये पंद्रह जून को इतना भरना है, उसके बाद क्वेश्चन ने बताया नहीं कि पंद्रह नौ को आपका चेंज हुआ है नहीं हुआ, तो पंद्रह जून को सिर्फ इतना भरना है और पंद्रह नौ को पंद्रह नौ को जो है क्या कहते हैं, अगर क्वेश्चन में कोई इनकम चेंज नहीं किया है, एस्टिमेट चेंज नहीं किया है, तो आपको यही करना पड़ेगा, आठ बानवे इंटू में पैंतालीस परसेंट माइनस के जो पहले भर चुके हो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट वो माइनस कर देना। इसके अलावा पंद्रह बारह को क्या करना पड़ेगा, आठ बानवे इंटू में पचहत्तर परसेंट माइनस कर देना, इसमें फर्स्ट प्लस फर्स्ट और सेकंड इंस्टॉलमेंट दोनों माइनस हो जाएंगी। इसके अलावा फिर सौ परसेंट करना पड़ेगा और फिर उसमें से आपको जो है आ, अपना तीनों इंस्टॉलमेंट फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों माइनस कर देना। तो इस तरीके से आपका आंसर आ जाएगा, तीनों इंस्टॉलमेंट आ जाएंगी। इसके अलावा अब जो है देखो यहाँ पर हमने इंटरेस्ट की कैलकुलेशन, एडवांस tax का टॉपिक तो इतना ही खत्म होता है, बस एडवांस tax के टॉपिक में एक छोटी सी बात और आती है कि अगर कोई बंदा जो प्रिजम्पटिव टैक्सेशन के अंदर आता है चौवालीस एडी या एडीए में, ट्रक वालों को नहीं लिया गया यहाँ पर, एडी या एडीए में जो आता है वो बंदा अपना एडवांस tax सिंगल इंस्टॉलमेंट में भर सकता है, जो कि उसकी सिंगल इंस्टॉलमेंट भरी जाएगी ऑन और बिफोर पंद्रह मार्च, पंद्रह मार्च से पहले पहले जो है वो भर सकता है। तो यानी कि उसको चार इंस्टॉलमेंट नहीं भरनी, एक इंस्टॉलमेंट भरनी है पंद्रह मार्च को, पंद्रह मार्च से जस्ट पहले उसको भरना पड़ेगा सौ परसेंट सारा एडवांस tax, जो भी बंदा प्रिजम्पटिव टैक्सेशन में आता है उसके लिए ये बात की गई है। तो उसको पहले ही जो है तीन इंस्टॉलमेंट नहीं भरनी, सिर्फ एक इंस्टॉलमेंट भरनी है पंद्रह मार्च को hundred percent. If the last day of installment is a bank holiday तो आपको जो है नेक्स्ट वर्किंग डे में पेमेंट कर सकते हो, लेकिन आइडियली हम पहले ही कर देते हैं। Where assessee does not pay advance tax in the installment of the due date is he is called assessee in default। अगर एडवांस tax टाइम पे जमा नहीं कराओगे तो आपको assessee in default बोलेंगे और आपके ऊपर लगाएंगे इंटरेस्ट। तो भाई इंटरेस्ट कैसे लगता है, दो सौ चौंतीस ए का पहले इंटरेस्ट देख लेते हैं। दो सौ चौंतीस ए का इंटरेस्ट जैसे मैंने आपको बताया था कितनी अमाउंट पे लगता है, क्योंकि ये रिटर्न के टाइम पे लगता है, तो रिटर्न के टाइम पे आप एक्चुअल लायबिलिटी निकालोगे, tax लायबिलिटी, एक्चुअल लायबिलिटी में से आप टीडीएस माइनस कर दोगे, एडवांस tax, रिबेट रिलीफ सब माइनस करके जो अमाउंट आ गई जो आपको पे करनी चाहिए थी बट आपने नहीं पे की, उसके ऊपर लगता है ये इंटरेस्ट। और ये तब लगता है जब आईटीआर आप टाइम पे फाइल नहीं करते हो, या फिर जो आईटीआर की ड्यू डेट है इकतीस जुलाई, उससे पहले पहले गवर्नमेंट को tax जमा नहीं कराते हो। मान लेते हैं आपने tax जमा करा दिया इकतीस जुलाई से पहले पहले, बट आईटीआर टाइम पे फाइल नहीं की, तो ये इंटरेस्ट नहीं लगेगा। तो मतलब मेन बात ये है इकतीस जुलाई से पहले आपको क्या जमा कराना पड़ेगा, tax जमा कराना पड़ेगा, जो भी आपका सेल्फ असेसमेंट बनता है, यानी कि टीडीएस और टीसीएस वगैरह रिबेट वगैरह माइनस करने के बाद।
तो देखो जैसे क्या लिख क्या लिख रखा है कि tax जो आपका बनता है उसमें से advance tax, T D S, T C S, rebate, relief, A M T credit वगैरह माइनस करने के बाद जो अमाउंट आती है उस अमाउंट को आपको जमा कराना पड़ेगा I T R की डेट से पहले। I T R की डेट नॉर्मल पर्सन के लिए इकतीस जुलाई होती है और ऑडिट वालों के लिए इकतीस अक्टूबर होती है। तो उससे पहले पहले आपको क्या करना पड़ेगा, उससे पहले पहले आपको जमा कराना पड़ेगा। अगर आप क्या कहते हैं अपना जमा करा देते हो, अगर आप जमा करा देते हो तो आप अगर आप जमा करा देते हो तो ओके है, इंटरेस्ट नहीं लगेगा। और अगर आप जमा नहीं कराते हो तो फिर आपका क्या लग जाएगा, तो फिर आपका इंटरेस्ट लग जाएगा। तो अब I T R की ड्यू डेट से पहले पहले ये जितना tax बनता है आपको जमा करा देते हो तो ओके है, कोई इंटरेस्ट नहीं लगेगा दो सौ चौंतीस ए का। और नहीं जमा कराते तो फिर आपको जो है इंटरेस्ट लगेगा। कितना इंटरेस्ट लगेगा, जितनी अमाउंट आपने जमा नहीं कराई है मल्टीप्लाई बाय पीरियड, जब तक जमा नहीं कराते, मतलब इकतीस जुलाई आपकी लास्ट डेट थी तो एक अगस्त से लगना शुरू हो जाएगा और तब तक लगेगा जब तक क्या कहते हैं आप जमा नहीं करा देते हो। From the next day of the due date of I T R up to date of filing of return या फिर up to completion of assessment. Theory में ऐसा लिखा जाता है, रट लेना, लेकिन अगर कोई प्रैक्टिकल क्वेश्चन आता है तो वहां देखना कि जब देखो ऑब्वियस सी बात है जब I T R भरी जाएगी तो उसका मतलब उससे पहले पहले उसने tax जमा करा ही दिया होगा। या तो क्वेश्चन में tax जमा करने की डेट देगा या फिर क्वेश्चन के अंदर I T R filing की डेट होगा, तो वहां तक जो है क्या कहते हैं इंटरेस्ट लगेगा। तो ये लगना शुरू हो जाएगा एक अगस्त से लेकर जब तक आप I T R file करोगे तब तक लगेगा, या जब तक आप tax जमा करा दोगे तब तक लगेगा। इसके अलावा अगर क्या कहते हैं आपका जो है आपने क्या किया, हाँ लगेगा कितना, वन परसेंट पर मंथ और पार्ट ऑफ the month लगेगा। यानी कि मान लेते हैं आपका एक लाख बनता था सेल्फ असेसमेंट tax और आपने जो है क्या कहते हैं इसको जमा नहीं कराया इकतीस जुलाई से पहले, आपने जमा कराया इकतीस, मान लेते हैं आपने जमा कराया एक आठ को जमा कराया तो इकतीस सॉरी एक इकतीस एक नौ को जमा कराया तो इकतीस जुलाई तक कराना चाहिए था। अब आपको एक अगस्त से इंटरेस्ट लगना शुरू हो जाएगा तो अगस्त महीने का लगेगा और सितंबर महीना भी पूरा काउंट हो जाएगा क्योंकि सितंबर महीने का एक दिन हो गया है, तो फिर ये जो है अपना दो मंथ का आपका इंटरेस्ट लग जाएगा, यानी कि एक लाख रुपए multiply by two months into में वन परसेंट का जो है इंटरेस्ट लग जाएगा। इसके अलावा लिख रखा है कि भाई अगर आप टाइम से पहले अपनी रिटर्न भर देते हो, I T R की ड्यू डेट से पहले रिटर्न भर देते हो तो ये दो सौ चौंतीस ए नहीं लगता है। इसके अलावा देखो लिख रखा है कि भाई आ, मान लेते हैं जैसे जो ऊपर वाला एग्जाम्पल था उसके अंदर क्या था, मेरे को आठ बानवे का पे करना था tax और मैंने एडवांस tax जमा कराया आठ लाख का, तो इसका मतलब बानवे हजार का एडवांस tax रह गया, तो बानवे हजार का tax रह गया तो बानवे हजार के ऊपर मेरा इंटरेस्ट लगना शुरू हो जाएगा। अगर मैंने I T R file की है, देखो इसने लेट फाइल की है, तो अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर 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 तक का अगस्त अपना अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर, तो लगभग चार महीनों का जो है क्या कहते हैं अपना एक परसेंट पर मंथ के हिसाब से इंटरेस्ट लग जाएगा बानवे हजार पे। ये तो हो गया दो सौ चौंतीस ए का इंटरेस्ट।
तो दो सौ चौंतीस ए का इंटरेस्ट लगता है इकतीस जुलाई के बाद, ये बात हो गई। अब हमें सीखना है दो सौ चौंतीस बी का इंटरेस्ट। दो सौ चौंतीस बी का जो इंटरेस्ट लगता है वो लगता है एक अप्रैल से लगना शुरू होता है। दो सौ चौंतीस बी का इंटरेस्ट लगता है एक अप्रैल से लगना शुरू होता है। ये रेट यहां पर भी वन परसेंट रहता है, अमाउंट इंटू पीरियड। बस पीरियड क्या है, ये लगना शुरू होता है एक अप्रैल से। अगर आपने इकतीस मार्च तक जो कि आपको एडवांस tax जमा कराना चाहिए था, वहां तक आपने पूरा एडवांस tax जितना बनता था वो नहीं जमा कराया, जितना आपका tax बनता था वो नहीं जमा कराया, तो फिर एक अप्रैल से लगना शुरू हो जाएगा। तो ये एक अप्रैल से लगना शुरू हो जाएगा और तब तक लगेगा जब तक क्या कहते हैं आप tax जमा कर नहीं देते, यानी कि जब रिटर्न भरोगे तभी tax जमा कराओगे। तो या तो रिटर्न की डेट दी होगी क्वेश्चन के अंदर या tax पेमेंट की डेट दी होगी, वहां तक लगेगा। जैसे ऊपर वाले क्वेश्चन में क्या है कि मैंने अपना जो है बानवे हजार रुपए, तो यहाँ हाँ ये लगेगा अपना, हाँ बानवे हजार रुपए के ऊपर इंटरेस्ट लगना शुरू हो जाएगा, क्योंकि आ, टोटल मेरे को आठ लाख बानवे हजार tax पे करना था, जिसमें से आठ लाख रुपए वैसे तो मेरे को tax पे करना था। I think ऊपर मैंने आंसर निकाला था, ये आया था, हाँ अपना, सॉरी ये थोड़ी सी कैलकुलेशन मिस्टेक हो गई है, पैंतालीस लाख रुपए के ऊपर tax लायबिलिटी, हाँ तो ये आठ बानवे नहीं, थोड़ी सी कैलकुलेशन मिस्टेक है, दस बानवे में से चार लाख चले गए। तो ये थोड़ा सा क्वेश्चन मैंने बनाया था नॉर्मल स्कीम के हिसाब से, कोई नहीं नॉर्मल स्कीम के हिसाब से कर लेते हैं। जीरो से अपना अगर जीरो से लेकर अपन दस लाख तक की बात करें तो एक बारह पांच सौ होता है, तो पैंतीस लाख रुपए, पैंतीस लाख रुपए इंटू में पॉइंट थ्री, ये हो गया दस लाख पचास हजार प्लस के एक बारह पांच सौ, तो ये आ गया ग्यारह लाख बासठ हजार पांच सौ प्लस के चार परसेंट बारह लाख नौ हजार आ गया। तो बारह लाख नौ हजार मेरा tax बनता है नॉर्मल स्कीम के हिसाब से। वैसे तो असेसी को एक सौ पंद्रह बी एस सी ऑप्ट करना चाहिए, ऐसा आप एडवाइस करोगे, बट अगर क्वेश्चन में लिख रखा है कि नॉर्मल स्कीम के हिसाब से, मैंने क्वेश्चन नॉर्मल स्कीम के हिसाब से बनाया था, तो बारह लाख नौ हजार आ गया, जिसके अंदर जो है चार लाख माइनस कर दो टी डी एस के, तो आठ लाख नौ हजार रुपए मेरे को एडवांस tax पे करना था। क्योंकि मैंने एडवांस tax जो आठ लाख जो है क्या कहते हैं पे कर दिया है, तो दो सौ चौंतीस ए का जो इंटरेस्ट लगेगा वो बानवे हजार पे नहीं लगेगा, वो लगेगा सिर्फ नौ हजार के ऊपर जो है इंटरेस्ट लगेगा दो सौ चौंतीस ए का। बी का जो है इंटरेस्ट वो भी नौ हजार पे लगता, बट नहीं लग पाएगा, क्योंकि बी के अंदर एक और रूल होता है। बी के अंदर एक और रूल होता है, देखो वो और रूल क्या लिख रखा है, बी के अंदर एक और रूल होता है, वो ये होता है कि अगर असेसी जो है क्या कहते हैं अपना नब्बे परसेंट तक एडवांस tax भर देता है, लिखा नहीं हुआ यहां पर, मैंने नोट्स में लिखवाया था, अगर असेसी नब्बे परसेंट तक एडवांस tax भर देता है टोटल का, तो फिर उसको जो है दो सौ चौंतीस बी का इंटरेस्ट नहीं लगता। तो यहां जो है क्या कहते हैं टोटल हमारा जो tax बनता था वो था, टी डी एस को माइनस करने के बाद टोटल tax कितना बनता था, टी डी एस को माइनस करने के बाद अभी मैंने निकाला था यहां पर टोटल tax बनता था आठ लाख नौ हजार, तो आठ लाख नौ हजार का नब्बे परसेंट बनता है आठ लाख नौ हजार का नब्बे परसेंट बनता है सात लाख अट्ठाईस हजार समथिंग, और हमने ऑलरेडी आठ लाख का एडवांस tax भर दिया है, तो दो सौ चौंतीस बी का इंटरेस्ट नहीं लगेगा, चाहे मैं रिटर्न कितनी लेट भर लूं। दो सौ चौंतीस ए का तो लगेगा लेकिन बी का इंटरेस्ट नहीं लगेगा। इसके अलावा तो इस क्वेश्चन में तो बी का इंटरेस्ट नहीं लगेगा, जो मैंने ये क्वेश्चन दिया हुआ है यहां पर बी का इंटरेस्ट नहीं लगेगा। वैसे अगर मैं इस क्वेश्चन को थोड़ा मॉडिफाई करूं, मान लो इस क्वेश्चन में क्या होता कि मेरा tax मेरे को भरना था अपना आठ लाख नौ हजार और मैं उसमें से एडवांस tax भरता सात लाख, तो मेरा जो है क्या कहते हैं एक लाख नौ हजार कम एडवांस tax होता, तो एक लाख नौ हजार के ऊपर इंटरेस्ट लगना शुरू हो जाता एक अप्रैल से लेकर जब तक मैं tax भर नहीं देता। तो मैंने क्योंकि रिटर्न भरी है पंद्रह ग्यारह को, तो tax भरा होगा पंद्रह ग्यारह को, तो एक अप्रैल से पंद्रह ग्यारह तक का जो है tax इंटरेस्ट लग जाएगा। तो अपना अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर, तो लगभग आठ महीने का जो है इंटरेस्ट लग जाएगा, वन परसेंट के हिसाब से ये इंटरेस्ट लग जाएगा। डबल इंटरेस्ट हो गया, दो सौ चौंतीस ए में भी लग रहा है, बी में भी लग रहा है, दोनों में लग रहा है। तो यानी कि दो सौ चौंतीस ए का इंटरेस्ट तब सेव कर सकते हो अगर I T R time पे भर दो, tax पहले जमा करा दो। बी का तब सेव कर सकते हो अगर आप एडवांस tax पूरा का पूरा भर लो या नब्बे परसेंट तक एडवांस tax भर दो, तो आप बी का जो है इंटरेस्ट सेव कर सकते हो। इसके अलावा जो है क्या कहते हैं बी के इंटरेस्ट में और क्या खास बात है, बस बी का इंटरेस्ट मैंने सारा सम, समझा दिया है आपको, तो वो है। हाँ, ए एम टी क्रेडिट तभी माइनस करते हो जब एक सौ पंद्रह बी ए सी से ऑप्ट आउट किया होता है, एक सौ पंद्रह बी ए सी में आपको ए एम टी क्रेडिट नहीं मिलता है। इसके अलावा एडिशनल इनकम tax जो है वो अलग टॉपिक है, वो रिटर्न चैप्टर में आता है। एडिशनल इनकम tax जो कि क्या होता है कि जब आप अपडेटेड रिटर्न भरते हो तो उस केस में जो है tax on total income would not be in. हाँ, तो जब अपडेटेड रिटर्न भरते हो उसमें जो है क्या कहते हैं क्या होता है कि आपको एक एडिशनल इनकम tax भरना पड़ता है पच्चीस परसेंट या पचास परसेंट, और वो इसमें इंक्लूड नहीं किया जाता। इसमें नॉर्मल जो tax होता है उसी के ऊपर इंटरेस्ट निकाला जाता है। आपका जो एडिशनल tax भरना पड़ता है पच्चीस और पचास परसेंट का अपडेटेड रिटर्न के अंदर, वो इंटरेस्ट के कैलकुलेशन में इंक्लूड नहीं किया जाता, ये कहना चाहते हैं। इसके अलावा जो है क्या कहते हैं अपना ये एडवांस tax हमने ये निकाल लिया, और अब आते हैं दो सौ चौंतीस सी के इंटरेस्ट के ऊपर। दो सौ चौंतीस सी का इंटरेस्ट जो है कब लगता है? दो सौ चौंतीस सी का इंटरेस्ट लगता है कि अगर क्या कहते हैं आपने जो चार इंस्टॉलमेंट बनती थी एडवांस tax की वो टाइम पे जमा ना कराई हो। जैसे कि आपको पंद्रह छह को इंस्टॉलमेंट जमा करानी थी, उसकी पंद्रह परसेंट एडवांस tax. हमारे केस में आठ लाख नौ हजार का एडवांस tax आया था, उसका पंद्रह परसेंट बनता है एक लाख इक्कीस हजार समथिंग, एक लाख इक्कीस हजार तीन सौ पचास आपको एडवांस tax जमा कराना चाहिए था। और आपने जमा कराया कितना है पंद्रह छह से पहले पहले, आपने जमा कराया कितना है पंद्रह छह से पहले पहले, आपने जमा कराया डेढ़ लाख रुपए का। तो आपने जमा कराया डेढ़ लाख रुपए का, आपने ज, अपना जमा कराया डेढ़ लाख रुपए का, आपने ज्यादा जमा करा दिया तो इंटरेस्ट नहीं लगेगा। सेकंड इंस्टॉलमेंट बनती थी पैंतालीस परसेंट की, यानी कि आठ लाख नौ हजार इंटू में पैंतालीस परसेंट की बनती थी तीन चौसठ जीरो थ्री सिक्स फोर जीरो पांच जीरो।
आपने जमा कराया कितना है? आपने जमा कराया है डेढ़ लाख प्लस के डेढ़ लाख, आपने तीन लाख रुपए का एडवांस tax जमा करा दिया पंद्रह नौ से पहले पहले तीन लाख का एडवांस tax जमा करा दिया। तो हाँ, पिछला इंस्टॉलमेंट भी ऐड करना पड़ेगा ना, क्यूमुलेटिव ले रहे हैं अपन। तो तीन लाख आपने जमा करा दिया, कराना चाहिए था तीन चौसठ। एक गवर्नमेंट यहां पर एक थोड़ा सा रिलीफ देती है कि भाई वैसे तीन चौसठ कराना था पैंतालीस परसेंट, लेकिन अगर छत्तीस परसेंट भी करा दोगे ना तो भी मैं कोई इंटरेस्ट नहीं लगाऊंगी। तो एक बार कैलकुलेट करके देखते हैं इसका छत्तीस परसेंट क्या आता है। आठ लाख नौ हजार कहां से निकाला? Tax liability minus T D S, उसको हम जो है बोलते हैं सेल्फ असेसमेंट tax, उसी के ऊपर सारा हम कैलकुलेशन करते हैं। तो आठ लाख नौ हजार मल्टीप्लाई बाय छत्तीस परसेंट करते हैं तो यहाँ आ रहा है दो इक्यानवे समथिंग। तो दो इक्यानवे आ रहा है, यानी कि वैसे तो कराने चाहिए थे, अपना इतना पैसा जमा कराना चाहिए था, लेकिन आपने फिर भी गवर्नमेंट कहती है कि कराना तो इतना चाहिए, लेकिन कोई बात नहीं, तूने इतना करा इतना करा दिया ना तब भी मैं इंटरेस्ट नहीं लगाऊंगी। और यहां पर भी कोई इंटरेस्ट नहीं लगेगा क्योंकि आपने तीन लाख रुपए एडवांस tax जमा करा दिया है। अगला क्वेश्चन जो है उसमें देखते हैं, उसमें क्या है अगला पचहत्तर परसेंट में। तो आप आठ लाख नौ हजार रुपए का इंटू में करोगे पचहत्तर परसेंट, जो कि आ रहा है six lakh six thousand seven fifty. यहां पूरा पचहत्तर परसेंट जमा कराना है, यहां एक रुपया भी कम कराया तो इंटरेस्ट लग जाएगा। पहली इंस्टॉलमेंट में क्या था, बारह परसेंट करा दोगे तब भी इंटरेस्ट नहीं लगेगा। छत्तीस दूसरे इंस्टॉलमेंट में था छत्तीस परसेंट करा दोगे तो भी इंटरेस्ट नहीं लगेगा। तीसरी इंस्टॉलमेंट बोलती है कि अगर पचहत्तर परसेंट का एक रुपया भी कम कराया तो इंटरेस्ट लगेगा। तो अपन देखते हैं अपन ने जो है पंद्रह बारह से पहले कितना करा दिया, तो तीन और दो पांच लाख करवा दिया है, जो कि कम करवाया कम करवाया है हमारा। यहाँ हम पांच लाख तक पहुंच चुके हैं, कराना चाहिए था छह लाख छह हजार सात सौ पचास, माइनस कर देंगे इसमें से पांच लाख रुपए, तो ये आ जाएगा शॉर्ट पेमेंट है एक लाख छह हजार सात सौ पचास, ये है शॉर्ट पेमेंट, इसके ऊपर लगेगा इंटरेस्ट। जो ये होता है दो सौ चौंतीस सी का इंटरेस्ट, ये तीन महीने का लगता है सीधा। पहली इंस्टॉलमेंट अगर आप कम कराते हैं ना बारह परसेंट से, तो सीधा जितना कम कराया उसका तीन महीने पे इंटरेस्ट लगता है, यानी कि तीन परसेंट, तीन महीने one percent per annum per month, तो तीन परसेंट का इंटरेस्ट लगता है। ऐसे ही दूसरी इंस्टॉलमेंट आपने जो है क्या कहते हैं छत्तीस परसेंट करानी चाहिए थी, अगर छत्तीस से एक रुपया भी कम कराते तो इंटरेस्ट लगता। अभी मैं ये भी करवा दूंगा, एक बार ये भी करवा दूंगा, पहली दो इंस्टॉलमेंट में इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट करेंगे ये भी करा दूंगा। तीसरी इंस्टॉलमेंट में देख लो पहले, तीसरी इंस्टॉलमेंट के अंदर जो है क्या कहते हैं अपना, तीसरी इंस्टॉलमेंट में ये आ गया कि अपना पांच, हाँ तो एक लाख छह हजार सात सौ पचास कम है। तो इंटरेस्ट कैलकुलेशन का एक रूल रहता है कि आपको इसको राउंड ऑफ करना होता है अपना हंड्रेड्स के मल्टीपल के अंदर इंटरेस्ट कैलकुलेशन से पहले। तो एक लाख छह हजार जो है क्या कहते हैं आप सात सौ कर सकते हो, नीचे वाला मल्टीपल लेना होता है। तो इसको आपको मल्टीपल राउंड ऑफ करके, और आप मत करना, ये रूल आपके स्टेटमेंट में नहीं दिया हुआ, आप सीधा कीजिए अपना जो है एक लाख छह हजार सात सौ पचास मल्टीप्लाई बाय आप इस पे तीन परसेंट का इंटरेस्ट निकाल लेंगे, ये आपका आंसर आ जाएगा।
लास्ट इंस्टॉलमेंट आपको जमा करानी चाहिए थी पूरी की पूरी आठ लाख नौ हजार, आठ लाख नौ हजार, बट आपने जो है क्या कहते हैं जमा कराया कम, आपने जमा कराया कम, आपने जमा कराया पांच लाख प्लस के पंद्रह मार्च से पहले पहले कितना जमा कराया वो देखना है। तो पंद्रह मार्च से पहले पहले यहां जमा कराया है ढाई लाख और जमा करा दिया, तो ढाई लाख और जमा करा दिया यानी कि साढ़े सात लाख जमा करा दिया। तो आठ लाख नौ हजार कराना चाहिए था, लेकिन कराया आपने साढ़े सात लाख, कराना चाहिए था आठ लाख नौ हजार, कराया आपने साढ़े सात लाख, तो आठ लाख नौ हजार, आठ लाख नौ हजार माइनस के आठ लाख नौ हजार माइनस के साढ़े सात लाख, तो शॉर्ट पेमेंट आ गई आपकी फिफ्टी नाइन थाउजेंड रुपीज। इसके ऊपर आपका जो है लास्ट वाली इंस्टॉलमेंट अगर कम जमा कराते हो तो सिर्फ एक परसेंट का इंटरेस्ट लगता है, एक परसेंट का लगेगा, क्योंकि ये पंद्रह मार्च है तो पंद्रह मार्च और इकतीस मार्च तक का यही होता है शॉर्ट पेमेंट वाला। इसके बाद तो दो सौ चौंतीस बी शुरू हो जाता है। तो यहाँ पर लास्ट इंस्टॉलमेंट अगर आप नहीं जमा कराते हो तो एक परसेंट लगता है, ये इंस्टॉलमेंट कम कराते हो तो जितनी शॉर्ट पेमेंट है उस पर थ्री परसेंट लगता है। अब एक आधा ये करवा देता हूं मैं पहली इंस्टॉलमेंट। तो यहां पर मैंने क्या किया है, क्वेश्चन को थोड़ा सा रिवाइज किया है और बोला है कि मान लो मैंने पहली इंस्टॉलमेंट इतनी जमा कराई होती, दूसरी इतनी, तीसरी इतनी, चौथी इतनी, तो निकालो। तो मान लो पहली जमा करानी चाहिए थी आपको, जैसे मैंने यहां बताया था, पहली जमा करानी चाहिए थी आपको यहां पर बारह परसेंट कर लेते हैं, तो कितना था हमारे पास आठ लाख नौ हजार का बारह परसेंट कर लेते हैं तो आ गया था सतानवे जीरो अस्सी करानी चाहिए थी, बट कराई आपने पचास हजार रुपए। शॉर्ट पेमेंट कितनी है, जब सतानवे जीरो अस्सी करा देते तो इंटरेस्ट ना लेते, बट आपने कम कराया तो अब इंटरेस्ट कहां से लगेगा, इंटरेस्ट लगेगा पंद्रह परसेंट से। तो आठ लाख नौ हजार का पंद्रह परसेंट जो है वो आएगा एक लाख इक्कीस हजार तीन सौ पचास। इसमें से पचास हजार माइनस करके शॉर्ट पेमेंट निकालोगे जो कि आएगा seven one three five zero. मतलब रूल क्या है, रूल है कि अगर बारह परसेंट करा दोगे तो हम इंटरेस्ट नहीं लगाएंगे, लेकिन बारह परसेंट नहीं कराओगे तो इंटरेस्ट जब लगाएंगे तो यहां से माइनस करके देखेंगे। तो इतना जमा कराना चाहिए था, कराया पचास, तो इतना शॉर्ट पेमेंट हो गया, इसके ऊपर थ्री परसेंट लग जाता है। ऐसे ही फोर्टी फाइव परसेंट करते हैं तो आठ लाख नौ हजार का फोर्टी फाइव परसेंट करते हैं जो कि आ गया आपका three six four zero five zero. अब इसका जो है क्या कहते हैं अपना आठ लाख नौ हजार का मल्टीप्लाई करते हैं थर्टी सिक्स परसेंट जो कि आ गया two nine one two four zero. तो मतलब आपको two nine one two four zero जमा कराना चाहिए था, बट आपने ढाई लाख जमा कराया है तो कम जमा कराया है, लेकिन जब इंटरेस्ट की कैलकुलेशन करोगे तो तीन चौसठ से कैलकुलेट करेंगे, तीन चौसठ से ढाई लाख माइनस करके जो आया उस पर थ्री परसेंट लग जाएगा। इस तरीके से कैलकुलेशन होती है। थर्ड इंस्टॉलमेंट और फोर्थ इंस्टॉलमेंट में तो मैंने इंटरेस्ट कैलकुलेट करना आपको सिखा ही दिया है। इन तीनों को जोड़कर हमारा आ जाता है दो सौ चौंतीस सी का इंटरेस्ट। तो जो ये बड़े वाला क्वेश्चन था इसमें ऐसे ही होगा, हमने हमारी जो सेल्फ असेसमेंट tax की लायबिलिटी आ रही थी नौ हजार रुपए। इसके अलावा फिर आपने क्या कहते हैं ए का इंटरेस्ट ऐड करोगे, बी का इंटरेस्ट ऐड करोगे, सी का इंटरेस्ट ऐड करोगे, और दो सौ चौंतीस एफ की फीस लगती है कि अगर आपने I T R time पे ना भरी तो पांच हजार रुपए तक की फीस लगती है आपकी। अगर आपकी tax लायबिलिटी जो है क्या कहते हैं अपना नहीं है, और उस केस में उस केस में अगर आपकी टोटल इनकम कम है अपना लिमिट से, जो आपकी लिमिट होती है टोटल इनकम उससे कम है, तो फिर फिर आपने जो है क्या एक हजार की फीस लगती है, मतलब पांच लाख रुपए तक की अगर tax आपकी टोटल इनकम है तो दो सौ चौंतीस एफ की फीस लगती है एक हजार और पांच हजार। ये आप रिटर्न चैप्टर में रीड कर लेना कि जितना मेरे को ध्यान आ रहा है up to five five lakh rupees अगर इनकम होती है तो आपको वन थाउजेंड की फीस लगती है लेट फीस। हाँ, चाहे कितने मर्जी दिन लेट कर लो आप, इकतीस जुलाई के बाद अगर रिटर्न भरोगे कितने मर्जी लेट कितने मर्जी दिन लेट कर लो, एक हजार या पांच हजार रुपए की आपकी फीस लगेगी। इसके अलावा जो है क्या कहते हैं अपना ये भी हो जाता है, तो इन सबको ऐड करके दो सौ चौंतीस एफ की फीस को भी ऐड कर दो, ये सबको ऐड करके फिर आपका टोटल tax आ जाता है जो आपको पे करना है, tax plus interest plus fees सब ऐड करके, और उसको फिर हम राउंड ऑफ कर देते हैं अपना टेन के मल्टीपल के अंदर। इसके अलावा ये हमारा सारा अब हो चुका है और अब सीधा आ जाते हैं यहाँ पर चौवालीस ए डी ए। प्रिजम्पटिव के केस में क्या होता है, प्रिजम्पटिव के केस में जैसे यहाँ पर क्या है, आप इसने इनकम एस्टिमेट की है, इसकी बीस लाख बनती है, तो बीस लाख रुपए का सारा का सारा जो इसके ऊपर जो tax बनेगा, बीस लाख का जो tax बनता है, अगर मैं एक सौ पंद्रह बी एस सी की बात करता हूं तो वहां पर डेढ़ लाख और पांच लाख का जो है, हाँ डेढ़ लाख और डेढ़ लाख तीन लाख बनता है, तो तीन लाख प्लस के चार परसेंट तीन लाख बारह हजार का tax आएगा। और इसने जो है अपना जमा कराया है ढाई लाख रुपए tax, तो इसलिए जो है क्या कहते हैं अपना कम जमा कराया है, तो इसको एक महीने का इंटरेस्ट लग जाएगा, एक महीने का इंटरेस्ट लग जाएगा। दो सौ चौंतीस, पहले तो मैं सी का इंटरेस्ट बता रहा हूं, एक महीने का लग जाएगा। तीन बारह में से ढाई लाख माइनस कर दो तो बासठ हजार रुपए का जो है एक महीने का इंटरेस्ट लग जाएगा दो सौ चौंतीस सी का। इसके अलावा अब आप बोलोगे सर पंद्रह मार्च के बाद जो है एडवांस tax भरते हैं और इकतीस मार्च तक भी जो पैसा जमा कराते हैं वो एडवांस tax ही होता है, तो वो करवाने का क्या फायदा होता है? वो करवाने का फायदा ये होता है कि दो सौ चौंतीस बी का इंटरेस्ट जो है नहीं लगता। जैसे कि दो सौ चौंतीस बी का इंटरेस्ट तब लगता है अगर नब्बे परसेंट तक आप भर देते हो एडवांस tax, तो नहीं लगता है। तो इसका tax बनता था तीन लाख बारह हजार रुपए, इसने ढाई लाख और पांच पचास हजार तीन लाख रुपए tax भर दिया है एडवांस tax, तो नब्बे परसेंट भर दिया है, तीन लाख बारह हजार मल्टीप्लाई बाय नाइन्टी परसेंट बनता है इसका दो लाख अस्सी हजार रुपए, और उसने तीन लाख भर दिया है एडवांस tax, तो दो सौ चौंतीस बी का इंटरेस्ट तो इस केस में नहीं लगेगा, ये नहीं लगेगा। दो सौ चौंतीस ए का इंटरेस्ट जो है लगेगा नहीं लगेगा, तो वो बोलता है कि I T R की डेट ये है, रिमेनिंग जो है अपना ड्यू तो इसने I T R से टाइम पे भर दी है तो दो चौंतीस ए का भी नहीं लगेगा, फीस भी नहीं लगेगी, तो सिर्फ ये सी का इंटरेस्ट ये लग जाएगा। तो अगर I T R time पे ना भरता तो फिर इसको क्या कहते हैं अपना टोटल तीन लाख बारह हजार में से अपना इसको क्या करना पड़ता, टोटल इसने एडवांस tax भरा है तीन लाख, तो बारह हजार के ऊपर जो है इसका दो सौ चौंतीस ए का इंटरेस्ट लग जाता अगर ये I T R जो है वो टाइम पे ना भरता तो। लास्ट हमारा प्रोविजन आता है कि अगर कोई कैपिटल गेन होता है या फिर कोई लॉटरी की इनकम होती है, उस केस में जो है वो क्या होता है, आप एडवांस आप जो है जैसे मान लो क्या है, आपने पंद्रह जून को पहली इंस्टॉलमेंट भरनी होती है। जब पंद्रह जून को पहली इंस्टॉलमेंट भरनी थी तो आपको पता ही नहीं था कि भाई कैपिटल गेन होगा या अपना लॉटरी की इनकम आएगी, तो आप बाकी इनकम्स को कंसिडर करके क्या कर रहे थे, बाकी रिमेनिंग इनकम को कंसिडर करके आप अपना tax भर रहे थे। तो रिमेनिंग इनकम का जो tax मान लो बीस हजार, ये तो कैपिटल गेन का tax है, रिमेनिंग इनकम दस लाख का आपका tax आया एक बारह पांच सौ, आपने उसको पंद्रह परसेंट से मल्टीप्लाई करके पंद्रह छह को भर दिया, कोई इंटरेस्ट नहीं लगेगा आपका। पंद्रह नौ को आपको जब सेकंड इंस्टॉलमेंट भर रहे थे तो पता चलता है कि मेरे को कैपिटल गेन भी हो गया। अब आपको क्या करना पड़ेगा, रिमेनिंग इनकम के ऊपर tax निकालना पड़ेगा, प्लस के कैपिटल गेन को भी ऐड करके tax निकालना पड़ेगा, तो ज्यादा tax आएगा। अब उस ज्यादा tax का आपको क्या करना पड़ेगा, पैंतालीस परसेंट करना पड़ेगा और उसमें से फर्स्ट इंस्टॉलमेंट में जितना tax पे किया था वो माइनस करना पड़ेगा। तो मतलब रूल क्या है, रूल ये है कि कुछ तीन या चार इनकम है, capital gain, capital gain, winning lottery puzzle वाली, पी जी पी अगर आपका बिजनेस आपका फर्स्ट टाइम हो रहा है उस केस में, या दो चौंतीस, या फिर अपना to twenty two A B C D का डीम्ड डिविडेंड। इनके केस में आप क्योंकि पहले नहीं पता होता कि ये होगा नहीं होगा, तो इन केस में जो है क्या कहते हैं, गवर्नमेंट कहती है कि आप दो सौ चौंतीस सी का हम इंटरेस्ट नहीं लगाएंगे, इन इनकम्स को होने के बाद की जो इंस्टॉलमेंट्स बच गई उनके अंदर आप अगर एडवांस tax ढंग से पे कर देते हो तो हम इंटरेस्ट नहीं लगाएंगे। तो देखो लिख रखा है कि इंटरेस्ट नहीं लगाएंगे अगर आपका एडवांस tax कम हो जाता है due to failure to estimate income due to this. अगर आप इनकम एस्टिमेट नहीं कर पाते इन चीजों की तो आपको जो है हम इंटरेस्ट नहीं लगाएंगे। बस शर्त यह है कि जो रिमेनिंग इंस्टॉलमेंट्स हैं ये इनकम होने के बाद उनमें आप तरीके से एडवांस tax भर दो तो आपको हम जो है क्या कहते हैं अपना नहीं लगाएंगे, इंटरेस्ट नहीं लगाएंगे। तो इसका मतलब पहली इंस्टॉलमेंट के टाइम पे अगर आपको कैपिटल गेन नहीं हुआ या ये सब चीजें नहीं हुई हैं तो आप नॉर्मल तरीके से tax निकालो और अपना नॉर्मल इनकम पे tax निकालो, उसका दस पंद्रह परसेंट आप एडवांस tax जमा करा दो। दूसरी इंस्टॉलमेंट से पहले भी ये सब चीजें नहीं हुई हैं तो दूसरी इंस्टॉलमेंट से पहले भी आप नॉर्मल तरीके से tax निकालो और अपना उसका पैंतालीस परसेंट भर दो। तीसरी इंस्टॉलमेंट से पहले भी ऐसे ही कर दो, चौथी से पहले भी ऐसे ही कर दो। मान लो पंद्रह मार्च के बाद होती हैं, पंद्रह मार्च के बाद होती हैं ये सब चीजें, अगर पंद्रह मार्च के बाद ये सब चीजें होती हैं तो इकतीस मार्च से पहले पहले आपको जो रिवाइज्ड आपकी tax लायबिलिटी है वो आपको जमा करानी पड़ेगी। तो और अगर क्या कहते हैं पंद्रह मार्च से पहले होती हैं तो लास्ट इंस्टॉलमेंट में इनको इंक्लूड करके फिर आपको tax कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो इसी के साथ हमारा जो है एडवांस tax का टॉपिक होता है खत्म, और अब हम करते हैं अपना नया टॉपिक जिसका नाम है टीसीएस। टीसीएस जो है क्या कहते हैं किसके ऊपर लगता है? टीसीएस लगता है जब भी हम क्या करते हैं, जब भी हम आ, कुछ खरीदते हैं और टी सेलर के ऊपर लगता है। हम जब खरीदेंगे तो हमारे से परचेज का जो है पैसा, तो जो प्रोडक्ट का पैसा है वो तो लिया ही जाएगा, साथ में हमसे जो है क्या कहते हैं कुछ एक्स्ट्रा पैसा लिया जाएगा। सेलर कुछ एक्स्ट्रा पैसा लेगा और वो एक्स्ट्रा पैसा वो जमा करा देगा आपके बिहाफ पर, बायर के बिहाफ पर गवर्नमेंट को जमा करा देगा। तो टीसीएस हमेशा जो है सेलर कलेक्ट करता है और जो है क्या कहते हैं टीडीएस हमेशा जो है बायर वो क्या करता है, डिडक्ट करता है। टीसीएस जो है क्या कहते हैं अपना, इस पे क्या क्या रेट लगता है तो ये देखिए किन किन चीजों पे लगता है ये भी अब देखिए। Alcoholic liquor for human consumption, यानी कि जब आप अल्कोहल खरीदने जाओगे ठेके पे तब नहीं लगता, जब ये ठेके वाले खरीदने जाते हैं कंपनी से तब लगता है। वो आगे मैं पढ़ा दूंगा, लिख रखा है कि जब रिटेल घर के लिए कंजम्पशन के लिए लेके जाते हो तो टीसीएस नहीं लगता। जब ठेके वाले अल्कोहल खरीदने जाते हैं तो जो दारू बनाने वाली कंपनीज होती हैं वो क्या करती हैं, इनसे एक्स्ट्रा पैसा चार्ज कर लेती हैं, वन परसेंट एक्स्ट्रा ले लेती हैं, उसको टीसीएस बोलते हैं, और इनके बिहाफ पर वो गवर्नमेंट को जमा करा देती हैं। तेंदू लीव्स अगर खरीदने जाएगा कोई बंदा तो उसके ऊपर पांच परसेंट है, टिम्बर खरीदने जाएगा ढाई परसेंट है, और कोई और फॉरेस्ट प्रोड्यूस खरीदने जाएगा तो भी ढाई परसेंट है, स्क्रैप के ऊपर एक परसेंट है, mineral coal lignite iron ore पे एक परसेंट है। ये ध्यान रहे ये मिनरल वगैरह है, ये माइंस नहीं है। माइंस क्वेरी, माइंस वगैरह अगर आपने किराए पे दी है बदले में रॉयल्टी लेते हो तो वहां अलग रेट है, वो अलग सेक्शन में आएगा। तो ये हो गया आपका। तो अब ये इन ये सारे याद रखने पड़ेंगे आपको। इसके अलावा लिख रखा है buyer means a person who obtains goods of the nature, हाँ डज not include. अगर ये लोग बायर हैं, अगर ये लोग बायर हैं तो इनका जो है टीसीएस जो है कलेक्ट नहीं करेगा सेलर। ये लोग बायर हैं मतलब पब्लिक सेक्टर कंपनी, गवर्नमेंट की कंपनी है, central government, state government, embassy, high commission, consulate, ये सब लोग। या फिर अगर आप पर्सनल कंजम्पशन के लिए लेकर जा रहे हो दारू, तेंदू लीव्स, लकड़ी वगैरह, तो भी आपसे नहीं कलेक्ट किया जाएगा टीसीएस। सेलर किसको टीसीएस कलेक्ट करना है? हर पर्सन को कलेक्ट करना है सिवाय इंडिविजुअल एचयूएफ के जिसकी टर्नओवर पिछले साल में क्या कहते हैं एक करोड़ या पचास लाख से कम है। तो अगर इंडिविजुअल एचयूएफ के टर्नओवर पिछले साल में एक करोड़ या पचास लाख से कम है तो उसको टीसीएस कलेक्ट नहीं करना। अगर इंडिविजुअल एचयूएफ सेलर है और उसकी टर्नओवर पिछले साल में एक करोड़ या पचास लाख से कम है तो उसको टीसीएस कलेक्ट नहीं करना। उसको छोड़कर बाकी जितने भी सेलर होंगे सबको टीसीएस कलेक्ट करना पड़ेगा।
इसके अलावा इस सेक्शन के अंदर टीसीएस तब भी कलेक्ट नहीं होगा अगर क्या कहते हैं अपना जो बायर है वो डिक्लेरेशन दे देता है कि मैं ये सारा सामान जो है कहाँ यूज करूंगा, मैं ये सारा सामान या तो मैन्युफैक्चरिंग ऑफ गुड्स में यूज करूंगा या फिर क्या कहते हैं अपना पावर जनरेशन के अंदर यूज करूंगा। देखो क्या लिख रखा है कि अगर जो है बायर बोलता है कि ये एक डिक्लेरेशन देता है, डिक्लेरेशन देता है राइटिंग के अंदर कि मैं जो है क्या कहता है ये सारा सामान कहाँ यूज करूंगा, मैन्युफैक्चरिंग में यूज करूंगा या फिर purpose of generation of power में यूज करूंगा, ट्रेडिंग में यूज नहीं करूंगा, तो भी सेलर टीसीएस कलेक्ट नहीं करेगा। टीसीएस लगता कब है? वही वहां पर टीडीएस में होता था पेमेंट और क्रेडिट which ever is earlier, यहां होता है रिसीट और डेबिट which ever is earlier, क्योंकि यहां सेलर को जो है क्या कहते हैं सेलर को टीसीएस कलेक्ट करना है, तो वो जब पैसा रिसीव करेगा तब कलेक्ट करेगा रिसीट और debit which ever is earlier. इसके बाद जो है क्या कहते हैं अगला सेक्शन आता है दो छह सी, वो था वन, अब आता है वन सी। ये लगता है अपना दो चीजों के ऊपर, एक तो मैंने बताया आपको माइन और क्वेरी पे लगता है, एक पार्किंग लोट पे लगता है और एक टोल प्लाजा पे लगता है, तीन चीजों पे लगता है। यानी कि अगर कोई parking lot D L F company ने मॉल बनाया, मॉल में पार्किंग थी और उसने जो है किसी ठेकेदार को दे दिया कि पार्किंग तू ऑपरेट करना, अब यहां टीसीएस कौन कलेक्ट करेगा? तो देखना होता है कि यहां पर जो पेयर होता है, पेयर जो होता है वो कलेक्ट नहीं करता, सामने वाला पर्सन कलेक्ट करता है। तो इस केस में क्या होगा, डीएलएफ मॉल जो है वो मालिक है, वो अपना जो है पार्किंग दे रहा है, लीज पे दे रहा है, तो जिस बंदे ने लीज पे ली है, जो कॉन्ट्रैक्टर है, कॉन्ट्रैक्टर पैसे देगा मालिक को, तो कॉन्ट्रैक्टर जो है एक्स्ट्रा पैसा देगा, टीसीएस जो है वो कौन कलेक्ट करेगा, डीएलएफ जो पार्किंग का मालिक है वो कलेक्ट करेगा। तो डीएलएफ यहाँ टीसीएस कलेक्ट करेगा और डीएलएफ जो है टीसीएस यहाँ कलेक्ट करेगा। ऐसे ही toll plaza, government toll plaza का मालिक है, बट गवर्नमेंट कहती है कि कोई और कंपनी है जो टोल प्लाजा, जो टोल ऑपरेट करेगी मेरी जगह और वो टोल कलेक्ट करके गवर्नमेंट को देगी। तो इस केस में जो है क्या कहते हैं गवर्नमेंट क्या करेगी, गवर्नमेंट टीसीएस कलेक्ट करेगी। इसके अलावा हाँ गवर्नमेंट टीसीएस कलेक्ट कर सकती है, कोई दिक्कत नहीं है, बट गवर्नमेंट का टीसीएस कोई कलेक्ट नहीं कर सकता। मतलब अगर गवर्नमेंट का टीसीएस कर, कलेक्ट करने की बात आएगी तो नहीं होगा, हाँ गवर्नमेंट कलेक्ट करना चाहे वो कर सकती है। इसके अलावा माइन क्वेरी, गवर्नमेंट की माइंस होती हैं, गवर्नमेंट माइंस आगे देती है रॉयल्टी पे, तो जिस बंदे ने माइन खरीदी है गवर्नमेंट से वो माइन वो पैसे देगा, तो इस केस में गवर्नमेंट सेलर है तो गवर्नमेंट टीसीएस कलेक्ट करेगी। इसके अलावा देखो लिख रखा है कि यहाँ पर आ, सेलर तो मैंने बता दिया, buyer any person other than public sector company, यानी वही है, यानी कि गवर्नमेंट का पब्लिक सेक्टर कंपनी का कभी भी टीसीएस कलेक्ट नहीं हो सकता, तो पब्लिक सेक्टर कंपनी का टीसीएस कलेक्ट नहीं हो सकता। Who use parking lot, toll plaza, mine और quarry for the purpose of his business. अगर पब्लिक सेक्टर कंपनी अपने बिजनेस के लिए यूज करती है उस चीज को, तो क्या कहते हैं पब्लिक सेक्टर कंपनी का टीसीएस कलेक्ट नहीं कर सकता, कोई भी सेलर उसका टीसीएस कलेक्ट नहीं करेगा।
टाइम क्या होगा, डेबिट और वही मैंने आपको बता दिया, रिसीट और debit whichever is earlier. Mining and quarry would not include mining and quarry of mineral oil. Mineral oil includes petroleum, natural gas. Mineral oil जो है माइनिंग में नहीं इंक्लूड किया जाएगा, मिनरल ऑयल यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया जाएगा। तो ये जो माइन है वो अदर देन मिनरल ऑयल वगैरह की है, यानी कि जो पेट्रोलियम नेचुरल गैस की माइंस होती हैं या आप उसको आ, सी के नीचे से निकालते हो तो उस केस में ये टीसीएस कलेक्ट नहीं किया जाएगा। तो माइन और क्वेरी इसमें मिनरल ऑयल इंक्लूड नहीं होगा। और क्या इंक्लूड होगा, कोयले वगैरह का हो सकता है, हमारे क्वेश्चन भी बने हुए हैं कोयले वगैरह के, तो मिनरल ऑयल के ऊपर टीसीएस नहीं लगेगा। इसके अलावा फिर आगे आते हैं जो कि है गाड़ी खरीदने के ऊपर टीसीएस लगता है, दो सौ छह सी I think ये कौन सा सेक्शन है, दो सौ छह सी वन एफ। गाड़ी खरीदने पे अगर जो बंदा दस लाख से बड़ी दस लाख से महंगी गाड़ी खरीदता है तो गाड़ी खरीदने के ऊपर टीसीएस लगता है। मान लो ग्यारह लाख रुपए की गाड़ी है तो ग्यारह लाख रुपए का एक परसेंट जो है वो टीसीएस लग जाएगा, ग्यारह हजार रुपए। तो जब मैं खरीदार हूं, मैं जब कंसिडरेशन पे करूंगा मर्सिडीज कंपनी को, तो मर्सिडीज कंपनी मेरे से एक एक परसेंट फालतू चार्ज करेगी, पैसा इकट्ठा करके वो गवर्नमेंट को जमा करा देगी। तो जो भी पर्सन जो है, कलेक्टर कौन होता है, जो पर्सन गाड़ी बेचने वाला है वो कलेक्टर होता है, और वो दस लाख रुपए से ऊपर की गाड़ी अगर बेचता है तो उसको टीसीएस कलेक्ट करना पड़ेगा। वन परसेंट का रेट लगता है। किसका टीसीएस कलेक्ट नहीं होगा, मैंने पहले ही बोला, बायर अगर गवर्नमेंट वगैरह होगा तो नहीं होगा, पब्लिक सेक्टर कंपनी होगी तो नहीं होगी। लेकिन ऐसी पब्लिक सेक्टर कंपनी जो कि बिजनेस कर रही है पैसेंजर वगैरह कैरी करने का, ऐसी कंपनी होगी तो उसका कोई टीसीएस कलेक्ट नहीं करेगा। सेलर कौन कौन टीसीएस कलेक्ट करेगा, सारे टीसीएस कलेक्ट करेंगे सिवाय इंडिविजुअल एचयूएफ के, जिसकी टर्नओवर पिछले साल में क्या कहते हैं कम थी, वो टीसीएस कलेक्ट नहीं करेगा। इसके अलावा मतलब अगर गाड़ियों का शोरूम किसी इंडिविजुअल पर्सन का है और उसकी पिछले साल के टर्नओवर कम थी एक करोड़ या पचास लाख रुपए से, तो वो टीसीएस कलेक्ट नहीं करेगा, उसको छोड़ के बाकी सारे लोग जो है टीसीएस कलेक्ट करेंगे। It can be inferred that no adjustment of G S T is required to be made under G S T under this. भाई मैंने जो है क्या कहते हैं गाड़ी खुद खरीदी है बहुत सारी, मेरे को पता है कि जीएसटी को इंक्लूड करके जो अमाउंट आती है उस अमाउंट के ऊपर टीसीएस लगता है। जैसे मान लो थार है नौ लाख रुपए की है, प्लस के उसके ऊपर जीएसटी होता है पचास परसेंट, लगभग जो है पांच लाख रुपए का जीएसटी होता है, चौदह चौदह लाख रुपए हो गया टोटल, तो चौदह लाख रुपए के ऊपर टीसीएस लगेगा, जीएसटी को इंक्लूड करके लगेगा। लेकिन बाकी जितने अपने सेक्शंस पढ़े हैं टीडीएस के या टीसीएस के, वहां पर जीएसटी इंक्लूड नहीं किया जाता, वहां जीएसटी अगर इनवॉइस में सेपरेट लिखा है तो अलग लिखा जाता है। कुछ सेक्शंस में जीएसटी इंक्लूड किया जाता है, जैसे यहां पर इंक्लूड किया जाता है, या एक आधा और आएगा आगे वहां पर इंक्लूड किया जाएगा, जो दो सौ छह सी वन एच है वहां इंक्लूड किया जाता है जीएसटी। अदरवाइज बाकी सेक्शंस में जीएसटी क्या किया जाता है, एक्सक्लूड किया जाता है।
इसके अलावा कुछ क्वेश्चन आंसर आपको दे, देखने पड़ेंगे जिसमें क्या लिख रखा है कि ये सेक्शन जो है गाड़ियों वाला ये अप्लाई नहीं होता। किसके ऊपर अप्लाई नहीं होता? जब Hyundai company manufacturer जब गाड़ियां बेचेगा एक कार डीलर को तब अप्लाई नहीं होता। ये वन एफ वाला सेक्शन कहाँ अप्लाई होता है? रिटेल सेल में, जब गाड़ियां कहाँ बेची जाती हैं? रिटेल में बेची जाती हैं। इससे जो पहला सेक्शन कराया था दो सौ छह सी वन, वो रिटेल में अप्लाई नहीं होता था, वो अप्लाई होता था कि जब क्या कहते हैं गाड़ियां फर्दर ट्रेड, गाड़ियां नहीं स्क्रैप वगैरह या टिम्बर वगैरह फर्दर ट्रेडिंग के लिए खरीदा जाता है, वहां अप्लाई होता है। लेकिन ये सेक्शन साफ साफ बोलता है कि मैं फर्दर ट्रेडिंग के लिए अगर आपने गाड़ी खरीदी है तो अप्लाई नहीं होगा, ये अप्लाई होगा जब शोरूम वाले एंड कस्टमर को बेचेंगे तब अप्लाई होगा। लग्जरी कार के ऊपर भी अप्लाई होता है, ये सबके ऊपर अप्लाई होता है, दस लाख से ऊपर की गाड़ी हो तो सबके ऊपर अप्लाई होता है। इसके अलावा would not be leviable in case of sale to government, government को बेचोगे तो नहीं अप्लाई होगा। इसके अलावा ये पर गाड़ी की परचेज की लिमिट लिख रखी है दस लाख रुपए, ये पर गाड़ी की लिमिट है to each sale not to the aggregate value of sale. तो साल में मैंने मान लो ऑल्टो खरीदी, दस ऑल्टो खरीदी दो दो लाख रुपए की, बीस लाख रुपए हो गए, ये सेक्शन नहीं लगेगा। मान लो मैंने एक गाड़ी खरीदी लेकिन वो बीस लाख की थी तो सेक्शन लगेगा। तो मतलब पर गाड़ी दस लाख रुपए की लिमिट है। T C S on sale of motor vehicle is applicable where part payment is, हाँ अगर आपने आधा पैसा कैश में दिया आधा चेक से दिया तो भी जो है क्या कहते हैं अपना टी सी एस लग जाएगा, तो भी टी सी एस लग जाएगा, टी सी एस तो लग कर रहेगा तो भी टी सी एस लग जाएगा, क्योंकि ये कंसिडरेशन की बात होती है, दस लाख से ऊपर की वैल्यू होनी चाहिए गाड़ी की, कंसिडरेशन कैश में लो कैसे मर्जी लो उससे फर्क नहीं पड़ता। अगला सेक्शन आता है दो सौ छह C one G, one G Amit G, यानी कि जब भी क्या कहते हैं कोई पर्सन India से पैसा बाहर भिजवाता है, बाहर उसके बच्चे पढ़ते हैं वगैरह वगैरह, किसी भी चीज के लिए India से पैसा बाहर भिजवाता है तो क्या कहते हैं ये सेक्शन लगता है, और इस केस में जो है पैसा बाहर भिजवाया जाता है तो ये सेक्शन लगता है। तो India से पैसा बाहर भिजवाने पे सेक्शन लगता है। ये सेक्शन दो जगह लगता है, या तो India से पैसा बाहर भिजवाया जाए या आप खुद या आपका परिवार आप घूमने जाता है India से बाहर, ओवरसीज टूर प्रोग्राम, या तो उसके ऊपर लगता है ये सेक्शन, या फिर जो है ये लगता है जब पैसा आप India से बाहर भिजवाते हो under L R S liberalise remittance scheme, तो जो है ये सेक्शन लगता है। जब आप पैसा बाहर भिजवाने के लिए किसी एजेंट को जो है क्या कहते हैं फोन करोगे और एजेंट को आपने पांच लाख रुपए दिए कि ये मेरा पैसा बाहर भिजवा दे, तो पांच लाख रुपए के ऊपर वो साथ में क्या चार्ज करेगा, टी सी एस भी आपसे कलेक्ट करेगा। तो टी सी एस किसको कलेक्ट करना है? डीलर को, जो पैसा बाहर भिजवाता है तो वो पैसा आपसे कलेक्ट करेगा और बाहर भिजवाएगा, तो वो जो है क्या कहते हैं उस डीलर के ऊपर लगता है। और दूसरा किसके ऊपर लगता है, जो ओवरसीज टूर प्रोग्राम बेच रहा है, जैसे कि मेक माई ट्रिप अगर बेच रहा है ओवरसीज टूर प्रोग्राम, तो उसको टी सी एस कलेक्ट करना पड़ेगा। इसके अलावा जो है क्या कहते हैं रेट जो अभी अभी मैं आगे बताऊंगा आपको। टाइम क्या होता है डेबिट और पे अपना receipt whichever is earlier.
No T C S if liable to T D S, ये मैंने ऑलरेडी बताया था। सबसे पहले टीडीएस चेक करते हैं, अगर वो लग जाता है तो फिर आगे के नीचे की चीजें चेक नहीं करते हैं। फिर टीसीएस चेक करते हैं, फिर टी, टी फिर दोबारा से टीडीएस चेक करते हैं एक सौ चौरानवे क्यू वाला, और लास्ट में टीसीएस चेक करते हैं दो सौ छह सी वन एच वाला। नो टीसीएस अब बायर गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट का टीसीएस नहीं लगता है। वुड नो टीसीएस अगर जो है क्या कहते हैं बायर है नॉन रेजिडेंट और उसने India में कोई उसका एस्टैब्लिशमेंट नहीं है। अब कोई नॉन रेजिडेंट है वो तो ऑब्वियस सी बात है वो बाहर भी जाएगा और पैसा बाहर भी भिजवाएगा, तो उसके ऊपर ये सेक्शन नहीं लगेगा। तो अगर नॉन रेजिडेंट है जिसका India में कोई परमानेंट एस्टैब्लिशमेंट नहीं है, वो उसके ऊपर ये सेक्शन नहीं लगेगा, दो छह सी वन जी वाला सेक्शन, अमित जी वाला सेक्शन नहीं लगेगा। रेट्स की बात कर लेते हैं, रेट्स थोड़े से चेंज हुए हैं तो रेट्स की बात कर लेते हैं। और रेट्स में देखोगे आप अगर, तो रेट्स के अंदर अगर आप देखोगे तो यहाँ रेट्स हैं। एक और बढ़िया रेट्स जो है क्या कहते हैं अपना आईसीआई ने अमेंडमेंट में डाले थे, अमेंडमेंट के जो पेजेस मैंने अटैच किए थे वहां आईसीआई ने बढ़िया रेट्स डाले थे। एक बार वहां देखते हैं कि वहां से कर सकते हैं तो वहां से भी कर लेंगे। तो अमेंडमेंट्स के अंदर जो पेजेस थे वहां पर जो है क्या कहते हैं आईसीआई ने रेट है सेम, बस थोड़ा सा इसको समराइज करके लिख दिया था यहाँ पर। अब वहां से करना चाहो वहां से कर लेना, यहां से करना चाहो यहां से कर लेना, बस वहीं से करा देता हूं। चलो तो वहां से तो वैसे करा ही रखा है नॉर्मल क्लास के अंदर, यहां से करा देते हैं। तो ये रेट्स जो है ये मैंने आपको मॉड्यूल थ्री में ये पीडीएफ अटैच की हुई थी अमेंडमेंट वाली, तो यहाँ पर रेट्स देखो क्या है। अगर आप रेमिटेंस करते हो, बाहर पैसा भिजवाते हो, फर्स्ट सेवन लाख रुपीज जिसके ऊपर uh, कोई भी टीसीएस नहीं लगेगा under L R S during the financial year तेईस चौबीस for education purpose for that matter और for that matter any purpose. अच्छा ठीक है जी, अगर आप education पर्पस के लिए बाहर पैसा भिजवाते हो और सात लाख रुपए तक भिजवाते हो तो कोई भी टीसीएस नहीं लगेगा। Remittance beyond seven lakh rupees, सात लाख रुपए से ऊपर भिजवाते हो और फिर जो है क्या कहते हैं अपना तीस सितंबर से पहले पहले भिजवाते हो तो पांच परसेंट लगेगा, और इरिस्पेक्टिव ऑफ the purpose, हाँ unless it is for education purpose financed by the loan from financial institution where five percent point five percent. मतलब क्या है, सीधी बात है कि अगर आप जो है क्या कहते हैं पैसा भिजवाते हो अप टू सात लाख, कोई टीसीएस नहीं है, कोई मर्जी पर्पज हो। दूसरा, अगर आप भिजवाते हो सात लाख से ऊपर तो जितना सात लाख से ऊपर होगा उसके ऊपर पांच परसेंट टीसीएस कलेक्ट किया जाएगा। हाँ, अगर आपने बाहर पैसा भिजवाया education पर्पज के लिए लोन लेकर तो सात लाख से ऊपर वाले पे पांच परसेंट की जगह क्या लगेगा, पॉइंट फाइव परसेंट लगेगा, सीधी बात है। इसके अलावा अगर आप पैसा भिजवाते हो एक अक्टूबर के बाद तो उस केस में अप टू सात लाख तो कोई भी नहीं लगेगा, कोई टीसीएस नहीं है। सात लाख से ऊपर point five percent if it is education purpose financed by the loan और five percent if it is for the education purpose और मेडिकल पर्पस और twenty percent for other purpose. क्या मतलब है, एक अक्टूबर के बाद तीन रेट कर दिए। क्या था भाई, अगर आप पैसा भिजवाते हो, अगर आप पैसा भिजवाते हो अप टू सात लाख तो कोई टीसीएस नहीं है, कभी मर्जी भिजवा दो। सात लाख से ऊपर भिजवाओगे बात उसकी हो रही है, बियॉन्ड सेवन लाख की बात हो रही है। तो कहता है कि तीस नौ से पहले पहले भिजवाओगे, इस टाइम पीरियड के लिए भिजवाओगे तो सिर्फ सिर्फ दो रेट आपको याद रखने हैं, education पर्पस के लिए और लोन लिया आपने, लोन लेकर education पर्पस के लिए भिजवाया तो पॉइंट फाइव परसेंट है, अदरवाइज आपका फाइव परसेंट है सात लाख से ऊपर की अमाउंट पे। इसके अलावा इसके बाद भिजवाते हो, इस टाइम के दौरान भिजवाते हो तो यहां जो है क्या कहते हैं, तीन रेट लगेंगे। अगर आप भिजवाते हो education पर्पस के लिए लोन लेकर पॉइंट फाइव परसेंट सात लाख से ऊपर वाले पे। अगर आप भिजवाते हो किसी और पर्पस के लिए other than education and medical twenty percent, और अगर आप भिजवाते हो education या मेडिकल के लिए तो पांच परसेंट। ये पॉइंट फाइव परसेंट और इसमें क्या डिफरेंस है, ये तो है लोन लेकर भिजवाते हो education के लिए, ये अपनी जेब से भिजवाते हो education के लिए तो पांच परसेंट, या मेडिकल के लिए तो पांच परसेंट, और अदरवाइज भिजवाते हो तो बीस percent beyond seven lakh rupees. Up to seven lakh जो है कोई भी जो है टीसीएस नहीं लगेगा एलआरएस के अंदर। तो ये था भाई एलआरएस। और अब आ जाते हैं वापस से, वो पेज होगा जिसके अंदर अपन आ जाते हैं, वापस से उस पेज पे आ जाते हैं जहां पर अपन ने किया था, जहां पर अपन ने किया था टीसीएस की बात की थी जहां पर, और टीसीएस की बात की थी अपन ने जहां पर, और वहां पे जो है क्या कहते हैं अपना टीसीएस की बात की थी। अब ओवरसीज टूर प्रोग्राम का हमें रेट देखना है, ओवरसीज टूर प्रोग्राम का क्या रेट है वो हमें देखना है। तो ओवरसीज टूर प्रोग्राम का रेट जो है वो हमें देखना है, एक मिनट में पेज निकाल लेता हूं। तो ओवरसीज टूर प्रोग्राम का रेट हमें देखना है, वो है अपने पास यहां आ जाएगा, ये रहा जी। तो ओवरसीज टूर प्रोग्राम का रेट क्या है, यहां पे आ जाते हैं, ये है पेज नंबर अपने पास, ये रहा, ये रहा। तो इसके अंदर क्या हो गया, बाकी ओवरसीज टूर प्रोग्राम का रेट क्या है, पांच परसेंट रेट है विदाउट एनी थ्रेशोल्ड, यानी कि अगर आप बाहर घूमने जा रहे हो तो five percent of such amount without any threshold limit, कोई थ्रेशोल्ड लिमिट नहीं लगेगी। बाहर घूमने जा रहे हो और पैकेज टूर लेते हो तो पांच परसेंट टीसीएस लगेगा ही लगेगा। और अगर क्या कहते हैं बाहर घूमने जा रहे हो और अपना एक दस के बाद घूमने जाओगे, तो जैसे यही चार्ट पे आ जाते हैं, तो ये तो था आपका किसके केस में, पैसा बाहर भिजवाने के केस में। ओवरसीज टूर प्रोग्राम के केस में अगर इतने टाइम यानी कि तीस नौ से पहले पहले घूमने जाते हो तो पांच परसेंट लगता है आपका, सिंपल था पांच परसेंट, कितना मर्जी पैसा खर्च करो पांच परसेंट। बाद में घूमने जाते हो तो अप टू सात लाख खर्च करोगे पांच परसेंट, और सात लाख से ऊपर खर्च करोगे तो बीस परसेंट। तो आपने पंद्रह लाख खर्च किए, शुरू के सात लाख पे पांच परसेंट, सात लाख से ऊपर वाले पे बीस परसेंट, इस तरह से जो है रेट हो गए हैं। तो ये मैंने करवा दिए हैं आपको रेट्स सारे के सारे, आप चाहे दोबारा रीड कर लेना, यही है।
इसके बाद आते हैं अगला सेक्शन है दो छह सी वन एच। वन एच में क्या होता है, ये एक सौ चौरानवे क्यू का ठीक उल्टा है। एक सौ चौरानवे क्यू मैंने आपको पिछली क्लास में करवाया था, जहां मैंने आपको ये बताया था कि अगर जो है जेठालाल, जेठालाल की अगर क्या कहते हैं अपना क्या होता है, जेठालाल एक बायर है जिसकी टर्नओवर अगर पिछले साल के अंदर दस करोड़ दस करोड़ से अपना ज्यादा होती है और वो सोनी से जो है क्या कहते हैं परचेज करता है पचास लाख से ऊपर की अमाउंट का, तो एक सौ चौरानवे क्यू लग जाता है, और जहां क्यू लगता है फिर वहां दो छह सी वन एच नहीं लगता। अगर मान लो जेठालाल की टर्नओवर होती है कम, ठीक है, तो वहां क्यों नहीं लगेगा, लेकिन फिर भी जेठालाल जो है बायर है, इसने खरीदा है मान लेते हैं साठ लाख का सामान एक साल के अंदर, सोनी सेलर है, बट इसकी टर्नओवर अगर दस करोड़ से ज्यादा है पिछले साल के अंदर, तो फिर क्या कहते हैं इसके ऊपर लग जाएगा दो सौ छह सी वन एच, और सोनी को क्या करना पड़ेगा, टीसीएस कलेक्ट करना पड़ेगा पचास लाख से जितना ऊपर है, यानी कि दस लाख के ऊपर जो है टीसीएस लग जाएगा, वही रेट है पॉइंट वन परसेंट आपका जो है टीसीएस लग जाएगा। तो कहने का मतलब क्या है कि अगर बायर की टर्नओवर ज्यादा होती है तो फिर तो लगता है टीडीएस एक सौ चौरानवे क्यू, बायर को क्या करना पड़ता है पॉइंट वन परसेंट इकट्ठा करना पड़ता है पचास लाख से ऊपर वाले में, और अगर सेलर की टर्नओवर ज्यादा होती है तो फिर सेलर को कलेक्ट करना पड़ता है। पहली प्रेफरेंस रहेगी एक सौ चौरानवे क्यू की, वो लग गया तो दो सौ छह सी वन एच नहीं लगेगा, अगर वो ना लगा तो फिर दो सौ छह सी वन एच लगेगा। तो देखो T C S will be collected by the seller on the consideration for sale of goods exceeding पचास लाख रुपए in the previous year other than exported goods. Exported goods के ऊपर ये नहीं लगेगा। या फिर दो छह C one one F one G, जिनके ऊपर वन लग गया, वन कहां लगता था वो टिम्बर वगैरह वाले केस में, अल्कोहल वाले केस में, या वन एफ लग गया, जहां वन एफ लग गया यानी कि कार वाले केस में, या वन जी लग गया ओवरसीज टूर प्रोग्राम वाले केस में, तो वहां ये नहीं लगता। तभी मैंने इसको सबसे लास्ट में लिखवाया था। मैंने क्या लिखवाया था, सबसे पहले आपको टीडीएस के सेक्शन चेक करने हैं, फिर टीसीएस के चेक करने हैं अदर्स, फिर आपको एक चौरानवे क्यू चेक करना है, और सबसे लास्ट में दो सौ छह सी वन एच, जहां कुछ नहीं लग रहा होगा फिर यहां ये लग सकता है। ये लगता है भाई अपना रिसीट के टाइम पे, यहां वो नहीं है डेबिट और क्रेडिट, डेबिट और receipt which ever is earlier, सिर्फ रिसीट के टाइम पे, क्योंकि ये पेमेंट बेसिस पे लगता है कि जब भी आप पैसा रिसीव करोगे पचास लाख से ऊपर वाला एक साल में एक बंदे से, और आपके टर्नओवर पिछले साल में दस करोड़ से ऊपर है, आप सेलर हो, तो आपके ऊपर लग जाएगा। सपोज करो क्या कहते हैं आपने सेल की थी पिछले साल में, सेल के टाइम पे नहीं लगेगा, पैसा रिसीव हो रहा है इस साल साठ लाख रुपए, तो इस साल लगेगा दस लाख रुपए के ऊपर, ये रिसीट के टाइम पे लगता है। Any buyer except the buyer who is liable to deduct T D S, तो मैंने बता ही दिया, अगर टीडीएस लग जाता है तो फिर ये सेक्शन नहीं लगता।
अभी इसको लास्ट में चेक करते हैं। This section is not applicable if T D S is applicable, और दस लाख करोड़ से ऊपर टर्नओवर होनी चाहिए, और buyer does not include इन लोगों का आप टीडीएस, इन लोगों का टीसीएस नहीं काट सकते, government, state government, high commission वगैरह, इन लोगों का टीसीएस नहीं काट सकते। अब मोटर बाई व्हीकल वाले केस में देखते हैं कि क्या दो सौ छह सी वन एच लगेगा नहीं लगेगा। रिटेल सेल के केस में दो सौ छह सी वन एच नहीं लगेगा, क्योंकि रिटेल केस के में रिटेल सेल के केस में दो सौ छह सी वन एफ लग चुका है, तो वन एच नहीं लगेगा। लेकिन जो होलसेल सेल है, यानी कि अपना मान लेते हैं जो मैन्युफैक्चरर है वो जब सेल करेगा किसको, hisar ऑटोमोबाइल को, तो वहां ये सेक्शन लग सकता है, दो सौ छह सी वन एच लग सकता है, क्योंकि उस केस में जो है दो सौ छह सी वन एफ नहीं लगा तो वन एच लग सकता है। इसके अलावा would be subjected to T C S one H if such sales are not, हाँ वन एफ नहीं अप्लाई हुआ तो वन एच अप्लाई हो सकता है। In case of sale to consumer, receipt of sale consideration for sale of motor vehicle अगर दस लाख से कम है to a buyer would be subject to one H. हाँ, एग्जांपल के तौर पे मैंने अगर एक साल के अंदर पचास ऑल्टो खरीद ली, पचास ऑल्टो खरीद ली दो दो लाख रुपए की, एक करोड़ का कंसिडरेशन हो गया, क्या दो सौ छह सी वन एच लग जाएगा? तो दो सौ छह सी वन एच यस लग जाएगा, क्योंकि इस केस में दो सौ छह सी वन एफ नहीं लग रहा, क्योंकि गाड़ी दस लाख से कम की है तो वन एफ नहीं लग रहा, तो यहां पर जो है वन एच लग जाएगा, क्योंकि साल के अंदर पचास लाख से ऊपर की परचेज हो गई है। तो सेलर यानी कि जो मारुति है वो मेरे से क्या करेगी, मेरे से जो है पॉइंट वन परसेंट पचास लाख से ऊपर की अमाउंट पे, यानी कि एक करोड़ की गाड़ियां थी, पचास लाख के ऊपर पॉइंट वन परसेंट मेरे से चार्ज कर लेगी। In case of sale to consumer, receipt of sale consideration for a sale of motor vehicle if exceeding दस लाख, अगर दस लाख की से ज्यादा की गाड़ी है तो वन एफ लग जाएगा, फिर वन एच नहीं लगेगा। No adjustment on account of sale return or discount or indirect tax including G S T is required to be made for the collection of T C S since the collection is made with reference to the receipt. तो यानी कि अगर कोई बात, अगर एक बारी हमने सेल कर दी, उसका पैसा रिसीव हो गया, पैसा रिसीव होते ही क्या होगा, आपने टीसीएस लगा दिया, बाद में रिटर्न सेल रिटर्न हो जाती है, वापस कर दिया जाता है, तो भी जो है ये टीसीएस तो जमा हो गया गवर्नमेंट के पास, ये जमा ही रहेगा, कुछ नहीं होगा। आपने जो है क्या कहते हैं डिस्काउंट दे दिया मान लो, तो जितना पैसा रिसीव होगा उस रिसीव्ड वाली अमाउंट पे ही ये टीसीएस लगता है, तो आपको जो है अलग से कोई डिस्काउंट की एडजस्टमेंट नहीं करनी। Indirect taxes G S T, G S T total added होगा कंसिडरेशन के अंदर, टोटल कंसिडरेशन देना है, देखना है इंक्लूडिंग जीएसटी, तो इंक्लूडिंग जीएसटी वाली अमाउंट पे दो सौ छह सी वन एच लगता है, तो इंक्लूड करके जीएसटी अपने को जो है पॉइंट वन परसेंट करना है। इसके अलावा बाकी सारे सेक्शन लगते हैं डेबिट और receipt which ever is earlier पे, लेकिन एक तो मोटर व्हीकल वाला सेक्शन और एक ये दो सौ छह सी वन एच ये लगता है ओनली रिसीट के टाइम पे।
अब बस आपका ये टीसीएस खत्म होने वाला है और इसमें सिर्फ दो सेक्शन बचे हैं छोटे छोटे, जो कि ये सीधा कॉपी कैट है। ये दो सौ छह सी सॉरी दो सौ छह ए ए, दो सौ छह ए बी, जो मैंने टीडीएस के केस में कराया था। अगर पैन नंबर नहीं दिया होता तो उस केस में क्या होता है, पैन नंबर नहीं दिया होता तो उस केस में क्या होता है, वहां पर कराया था बीस परसेंट और rate prescribe whichever is higher. यहां पर थोड़ा अलग है, यहां है अगर आपने टीसीएस में पैन नंबर नहीं दिया, यानी कि मैंने गाड़ी खरीदी और पैन नंबर नहीं दिया, तो क्या होगा, ट्वाइस the rate और five percent whichever is higher, ये रूल लगेगा। ट्वाइस the rate और five percent whichever is higher, ये रूल लगेगा। और अगर वन एच वाला सेक्शन लग रहा है, यानी कि वो पचास लाख से ऊपर वाला सेक्शन लग रहा है, तो वहां पैन नंबर नहीं दोगे तो वन परसेंट लगेगा। आपको पता है जो इसका दुश्मन है एक सौ चौरानवे क्यू, वहां अगर पैन नंबर नहीं देते तो पांच परसेंट लगता है, बट यहां दो सौ छह सी वन एच में पैन नंबर नहीं देते तो एक परसेंट लगता है। और अगर बाकी जो सेक्शन है टीसीएस के, वहां पैन नंबर नहीं देते तो ट्वाइस the rate और five percent whichever is higher, ये लगता है। इसके अलावा maximum the rate of however the maximum rate of T C S shall not exceed बीस परसेंट, बीस परसेंट तो कभी हो ही नहीं सकता, छोड़ो इसको। इसके अलावा पैन नंबर वाली condition not applicable to N R, क्योंकि एनआर के पास पैन नंबर होगा ही नहीं, तो ये सेक्शन अप्लाई नहीं होता है। एक और सेक्शन है सीसीए, ये बोलता है कि अगर उसने, कल मैंने जैसे आपको कराया था इक्कीस बाईस साल बताया था, बीस इक्कीस नहीं था, इक्कीस बाईस था। अगर उसने इक्कीस बाईस की आईटीआर ना फाइल की हो और इक्कीस बाईस में उसका टीडीएस और टीसीएस मिलाकर पचास हजार रुपए का कम से कम जो है अपना कलेक्ट हो चुका हो, डिडक्ट हो चुका हो, और फिर भी उसने आईटीआर ना फाइल की हो इक्कीस बाईस की, तो उस केस में जो है क्या कहते हैं अपना, उसको हायर रेट लगता है। हायर रेट कौन सा, यहां दोनों रूल सेम है, देखो लिख रखा है ट्वाइस the rate और five percent whichever is higher, यहां पर भी वही है ट्वाइस the rate और five percent whichever is higher. यहां पर वन एच के बारे में कुछ स्पेशल नहीं लिखा, यानी कि वन एच के बारे में भी यही लगेगा, ट्वाइस the rate और five percent whichever is higher, तो वही लगेगा। और अगर दोनों कंडीशन होती है कि भाई ना तो उसने पैन नंबर दिया ना ही उसने रिटर्न फाइल कर रखी, तो फिर दोनों में निकाला जाएगा और फिर हायर किया जाएगा, इस तरीके से किया जाएगा। देखो लिख रखा है दो सौ छह सी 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 और ये लग जाता है, बोथ एप्लीकेबल हो जाते हैं, तो फिर दोनों का हायर किया जाएगा। Specified person does not include non resident, अगर नॉन रेजिडेंट है जिसका India में बिजनेस परमानेंट एस्टैब्लिशमेंट नहीं है, तो उसके ऊपर ना तो सीसी लगेगा ना सीसीए लगेगा। Specified person does not include a person who is not required to furnish return, किसी बंदे को रिटर्न भरनी ही नहीं है तो उसके ऊपर दो सौ छह सीसीए नहीं लगेगा। ये बात तो टीडीएस में भी पड़ी थी, लेकिन टीडीएस में ये वाली बात नहीं पड़ी थी, ये वाली बात नहीं थी टीडीएस के अंदर, लेकिन टीसीएस में ये वाली बात है। टीडीएस में ये वाली बात क्यों नहीं थी? क्योंकि टीडीएस के अंदर हम एनआर वाला केस डील ही नहीं कर रहे, हमने जितने सेक्शन पढ़े हैं वो सिर्फ रेजिडेंट्स के ही पढ़े हैं।
इसके अलावा ऑर्डर ऑफ प्रायोरिटी के अंदर ये आप हटा सकते हो, ओ हट चुका है आपके सिलेबस से। हाँ, क्यू पहले चेक करना है फिर ये चेक करना है। इसके अलावा यहाँ मैंने समरी लिख रखी है, क्रेडिट और पेमेंट which ever is earlier किस केस में है, पेमेंट किस केस में है। टैन नंबर क्या होता है, tax काटने के लिए आपको टीडीएस या टीसीएस टैन नंबर लेना पड़ता है। ये टैन नंबर के थ्रू ही आप टीडीएस और टीसीएस की रिटर्न फाइल करते हो गवर्नमेंट के पास। टीडीएस और टीसीएस में डिफरेंस क्या है, थ्योरी का कॉन्सेप्ट है, पढ़ लेना, सारा समझा दिया है मैंने आपको। और अब इसी के साथ ये चैप्टर होता है खत्म, और मिलेंगे आपसे। और फिर कभी आप अगर डिमांड करोगे सर कि और कोई चैप्टर रिकॉर्ड कर दो, तो फिर उसमें मिलेंगे आपसे। इसके अलावा आ, मैं बस आपको इतना कहना चाहूंगा कि इसकी जो अमेंडमेंट्स हैं, इसकी जो अमेंडमेंट्स हैं वो अमेंडमेंट्स भी आपको जो है क्या कहते हैं कर लेनी चाहिए। मैं आपको बता देता हूं कहाँ है इसकी अमेंडमेंट्स, मैंने आपको लास्ट में ऐड की थी। हमारा जो है क्या कहते हैं जो तीन सौ छियानवे पेज पे मैं एक बार बता देता हूं आपको कौन कौन सी अमेंडमेंट्स हैं। अमेंडमेंट्स जो है क्या कहते हैं, जैसे कि सैलरी चैप्टर की कुछ अमेंडमेंट्स थी, सैलरी चैप्टर की कुछ अमेंडमेंट्स थी कि वहां पर दस परसेंट का रेट हो चुका है। सैलरी चैप्टर की कुछ अमेंडमेंट्स थी जहां दस परसेंट का रेट हो चुका था, ठीक है। इसके अलावा एक तो सैलरी चैप्टर की अमेंडमेंट्स थी जहां जहां पर आ, जो है अपना रेंट फ्री हाउस की कैलकुलेशन के अंदर रेट थोड़े चेंज हुए थे, वो मैंने आपको अमेंडमेंट लेक्चर रिकॉर्ड किया हुआ है, प्लीज वो देखिए। इसके अलावा जो है क्या कहते हैं, और सैलरी चैप्टर के बाद फिर पीजीपी में तो कुछ खास नहीं थी, अदर सोर्सेज में कुछ अमेंडमेंट थी जो कि आपको क्या कहते हैं मैंने अदर सोर्सेज ये आपको फिर वहां करनी पड़ेंगी जब हम क्या कहते हैं अपना इस अमेंडमेंट का लेक्चर आप देखो, लगभग दो एक घंटे का है, तो उसमें सारी अमेंडमेंट्स कवर्ड है, वो आपको देखना पड़ेगा। तो अदर सोर्सेज की अमेंडमेंट्स वहां कवर की गई हैं। You L I life insurance policy की टैक्सेशन को लेकर बहुत सारे क्वेश्चंस आईसीआई ने रिलीज किए हैं, तो ये क्वेश्चन मैंने उस अमेंडमेंट लेक्चर में करवाए हुए हैं। रिवीजन लेक्चर में मैं क्वेश्चन नहीं करवा करवा पाऊंगा, इसलिए मैंने ये अमेंडमेंट्स कवर नहीं की हैं। इसके अलावा फिर अदर सोर्सेज के बाद एक और चैप्टर जिसके अंदर अमेंडमेंट थी वो थी आपका जो है एडवांस tax के अंदर भी अमेंडमेंट थी, जैसे कि tax यानी कि टीडीएस के अंदर अमेंडमेंट थी एक सौ चौरानवे ए के अंदर कि महिला सम्मान सेविंग स्कीम के ऊपर एक सौ चौरानवे ए अप्लाई नहीं होगा। और एक सौ चौरानवे बी ए के ऊपर भी कुछ अमेंडमेंट थी कि भाई जो ऑनलाइन गेमिंग वाला था उसके ऊपर कुछ अमेंडमेंट थी, उसके कुछ एफ ए क्यूज आए थे जो मैंने डिटेल में वहां करवाए हुए हैं आपको रिवीजन लेक्चर के अंदर, सॉरी अमेंड अपना अमेंडमेंट लेक्चर के अंदर मई चौबीस के अमेंडमेंट लेक्चर में करवाए हुए हैं, वो देख लीजिए। इसके अलावा जो है क्या कहते हैं अपने पास और क्या अमेंडमेंट थी, आ, ये टीसीएस जो भी ये सेक्शन है दो सौ छह सी वन जी, इसको लेकर भी आईसीआई ने कुछ एफएक्यूज रिलीज किए थे। ये छह सात आठ एफएक्यूज थे, ये सारे के सारे एफएक्यूज मैंने करवाए हुए हैं आपको आ, वो अमेंडमेंट लेक्चर के अंदर। दोबारा कराने का जो है वो क्या कहते हैं ऐसा दिल नहीं करता कि दोबारा कराएं, सेम बात कैसे रिपीट करें, तो आप वहां अमेंडमेंट लेक्चर लगाइए मई चौबीस वाला, उसमें कर लीजिए। रिटर्न चैप्टर की भी कुछ छोटी सी अमेंडमेंट थी, ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं थी, तो ये भी मैंने वहां पर अमेंडमेंट लेक्चर में कवर की हुई है।
तो बस ये आपको लास्ट में बताना था कि अमेंडमेंट छोड़ के मत जाना, हर अटेम्प्ट में दस से पंद्रह नंबर की आती है, तो अमेंडमेंट करना भी जरूरी है। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, बाय बाय। आपके लिए मैंने ये जितने मैंने रिवीजन लेक्चर रिकॉर्ड किए हैं इनको रिवीजन लेक्चर को देखना है। इसके बाद आपको एस एम और पास्ट ईयर के क्वेश्चन आंसर ट्राई करने हैं जो अनसोल्ड आपकी बुक में दिए हुए हैं। सोल्यूशंस आपको जो है क्या कहते हैं साथ साथ क्लास में करवाए हुए थे, उसके साथ आपको ट्राई करने हैं। मिलेंगे आपसे जो है, हाँ, जब तक सिर्फ रिवीजन लेक्चर से बात नहीं बनेगी, जब तक खुद क्वेश्चन आंसर ट्राई नहीं करोगे तब तक हम जो है अस्सी नब्बे नंबर लेने का टारगेट नहीं कर सकते। सिर्फ रिवीजन लेक्चर से आपके उतने नंबर नहीं आ पाएंगे, प्रैक्टिस की बहुत रिक्वायरमेंट है क्योंकि प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में, फिर और कोई गाइडेंस चाहिए हो तो आप मुझसे बात कर सकते हैं। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में, बाय बाय।